हरे कृष्णा, सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है इस कृष्ण कथामृत कार्यक्रम में। आइए हम पाँच मिनट भगवान का कीर्तन करते हैं। यशोमती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजना खाना। यशोमती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजन खाना। यशोमती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजना खाना। यशोमती
नंदन ब्रज
गोपी परण धन मदन मनोहर।
गोपी धन मदन मनोहर।
कालिया दमन विधाना। कालिया दमन विधाना। यशोमती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजना काना। अमल हरि नाम अमिया विलासा। हरि नाम अमिया विपिन पुरंदर नवीन नगर वर।
विपिन
वंशी बदन सुवासा बदन सुवासा। यशोमती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजन गाना। मती नंदन ब्रजवर नागर गोकुल रंजन गाना। ब्रज जन पालन सुरकुल नाशन।
जन पालन
नंद गोधन रखवाला। नंद गोधन रख गोविंद माधव नवनीत तस्कर।
गोविंद माधव
गोविंद माधव नवनीत तस्कर। सुंदर नंद गोपाला। यशोमती नंदन ब्रज नागर गोकुल रंजन काना। यशोमती नंदन ब्रज नागर गोकुल रंजन काना। यमुना तट चर गोपी वसनारा यमुना। रास रसिक कृपा माया रास कृपा माया। श्री राधा वल्लभ वृंदावन नटवर। श्री राधा वल्लभ वृंदावन नटवर। भक्ति विनोदाश्रया भक्ति विनोद यशोमती नंदन ब्रज नागर गोकुल रंजन गाना। यशोमती नंदन ब्रज नागर गोकुल रंजन गाना। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे।
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
Giridhari
Yashodanandan Braj Jan Ranjan Yashoda Nandan Braj Jan Yamuna तीरावनचारी Yamuna वनचारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव। गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी।
Vallabh Giridhari
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Ram
Govind Jai Jai Gopal Jai Jai Govind. Govind Jai Jai Gopal Jai Jai.
Jai Jai Gopal Jai
Radha Raman Hari Govind Jai Jai.
Radha Raman Hare Govinda Jai
Jai Krishna Balram Jai Krishna Balram.
Krishna Balaram Jai Krishna Balaram
Jai Krishna Balram Jai Krishna Balram.
Krishna Balaram Jai Krishna Balaram
Jai Vrindavan Dham Jai Vrindavan Dham.
Vrindavan Ram Jai Vrindavan Ram
Jai Giri Govardhan Jai Giri Govardhan.
Giri Govardhan Jai Giri Govardhan
Hari Bol Hari Bol Hari Bol Gaur Hari Bol.
Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol
Jai Jai Prabhupada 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 Jai Prabhupada.
Jaya Prabhupada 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 Prabhupada.
श्री हरिनाम संकीर्तन की जाय, श्री श्री कृष्ण बलराम की जाय, श्री गिरिराज महाराज की जाय, श्री वृंदावन धाम की जाय, श्रील प्रभुपाद की जाय, निताय गौर हरि प्रेमानंदे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं। देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये। नष्टप्राय सुभद्रेषु नित्यं भागवतसेवया। भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टकी। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया। चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले। स्वयं रूपं कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुन् श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं। साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं। श्रीराधाकृष्णपदान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितां च। नमां विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाशदेशतारिणे हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत श्रीराधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी। वृषभानुसुते देवीं प्रणमामि हरिप्रिये कृष्णाय वासुदेवाय। देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंदा। हरे कृष्णा हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। हरे कृष्णा, सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है कृष्ण लीला के इस दिव्य कार्यक्रम में। वृंदावन की भगवान की दिव्य लीलाओं को हम सुन रहे हैं। किस प्रकार भगवान ग्वाल बालों, गोपियों, ब्रजवासियों को आनंद प्रदान करने के लिए और अनेक प्रकार की लीलाएँ कर रहे हैं और उन लीलाओं के द्वारा जहाँ वो एक तरफ़ भक्तों को आनंद दे रहे हैं, वहीं पर अनेक अनर्थ के रूप में जो हमारे दुर्गुण हैं उनको दूर करने के लिए कई सुंदर शिक्षाएँ भी दे रहे हैं। पिछले दो दिन से हम भगवान की एक बड़ी ही प्रसिद्ध लीला, गोवर्धन लीला का श्रवण कर रहे हैं। ऐसे तो ये लीला पाँच हज़ार वर्ष पूर्व कही गई थी, हुई थी और हर साल गोवर्धन पूजा का उत्सव, अन्नकूट का उत्सव प्रत्येक मंदिर में मनाया जाता है, बट इसके अंदर जो सिद्धांत हैं वो हमारे आध्यात्मिक जीवन के लिए बड़े लाभकारी हैं। तो इसलिए जितना हम लीला को अधिक सुनेंगे उतना हमारा कल्याण होगा। तो अभी तक हमने सुना कि किस प्रकार भगवान कृष्ण कुछ उद्देश्य लेकर एक गोवर्धन लीला किए थे। एक उद्देश्य था कि वो चाहते थे कि सभी भक्त, खासकर से वृंदावन के भक्त, एकमात्र परम भगवान कृष्ण की भक्ति करें और देवी देवताओं की अलग से उनको पूजा भक्ति करने की आवश्यकता नहीं है। तो इस बात को स्थापित करने के लिए भगवान कृष्ण ने नंद महाराज को इंद्र की पूजा रुकवा कर और गिरिराज जी की पूजा प्रारंभ कराई। एक तरफ़ भगवान इंद्र के अहंकार, अभिमान को नष्ट करना चाहते थे क्योंकि वो अपने आप को परम नियंत्रक के रूप में मानने लग गए थे। और दूसरी तरफ़ भगवान अपने शुद्ध भक्त, विनम्र भक्त गिरिराज महाराज गोवर्धन को, जो कि उनकी बड़ी प्रिय सेवा कर रहे थे, उनका मान वर्धन करना चाहते थे। और भगवान ये भी चाहते थे कि वृंदावन के जो वासी हैं, ग्वाल, बाल, गोपियाँ, आनंद महाराज, यशोदा मैया, जिनके संग वो सनातन आनंद लेने में पूरा समय नहीं दे पाते हैं तो सात दिन सात रात लगातार उनको दिव्य आनंद प्रदान करने के लिए भगवान ने गिरिराज जी की लीला की। हमने सुना किस प्रकार इंद्र जब क्रोधित हो गया उसके यज्ञ रुकने पर तो उसने प्रलय के समय जो बादल इस्तेमाल होते हैं उनको भेजा और सारे ग्वाल बाल गोपियाँ सब कृष्ण के पास रक्षा करने के लिए आए। यहाँ पर यह सिद्धांत स्थापित होता है कि यदि हम किसी भी संकट में कृष्ण की शरण में जाएँगे तो कृष्ण महाराज निश्चित रूप से रक्षा भी करेंगे। और भगवान ने गिरिराज जी का मान वर्धन करने के लिए, इंद्र का मान दमन करने के लिए, ब्रजवासियों को आनंद देने के लिए, ये सब बातों को एक साथ करते हुए भगवान ने बड़ी आसानी से गिरिराज जी को धारण किया। सबको बोला उन्होंने, आप आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ। और सब ग्वाल बाल गोपियाँ आनंद महाराज यशोदा मैया अपना गाय बछड़ों छकड़ों के साथ सब के साथ लेकर गिरिराज जी के तलेटी में आ जाते, नीचे आ जाते हैं। हमने सुना किस प्रकार से सुदर्शन और शेषनाग भी भगवान की सहायता करने के लिए और वहाँ पर प्रकट होते हैं और सहायता करते हैं। और भगवान की कृपा से आ, सात दिन और सात लग, रात लगातार कृष्ण खड़े रहते हैं, लेकिन कोई भी ग्वाल बाल किसी को कोई नुकसान नहीं होता है। हमने कल विशेष रूप से सुना था किस प्रकार से प्रारंभ में ग्वाल बालों और गोपियों को थोड़ा संकोच था कि किस प्रकार से छोटे से बालक इस गिरिराज को धारण करेंगे, लेकिन जब कुछ समय निकल गया तो उन्होंने उनके सुंदर मुखारविंद की तरफ़ देखना शुरू किया और कृष्ण के सुंदर रूप को देखकर सब लोग अपना भूख, प्यास, चिंताएँ, कष्टों को भूल गए और कृष्ण के सुंदर रूप का दर्शन करने लगे। हमने चर्चा किया था कि एक एक तूफ़ान, एक बारिश तो गिरिराज के ऊपर हो रही थी और एक बारिश गिरिराज के नीचे भी हो रही थी और वो थी कृष्ण कृपा की बारिश। कृष्ण का जो रंग है वो घनश्याम है, बादलों की तरह है, और जो भगवान के चितवन है, भगवान की दृष्टि है वो बिजलियों के समान है, और भगवान की जो कृपा दृष्टि है वो उस मूसलाधार वर्षा की तरह है जिसमें कि ग्वाल बाल गोपियाँ कृष्ण प्रेम के आनंद में भीग रहे थे और आनंद प्रदान कर रहे, प्राप्त कर रहे थे। बड़े विस्तार में हमने चर्चा किया था किस प्रकार से उनकी इच्छा थी कि वो लगातार कृष्ण को देखें और साथ साथ में वहाँ पर सब लोग आनंद भी ले रहे थे, हैं। सब लोग कृष्ण को देखकर बड़े प्रसन्न थे। लेकिन वात्सल्य भाव में यशोदा मैया सोच रही थी, ओ, ये मेरा छोटा सा लाडला है, छोटा सा बच्चा है, इसकी उंगलियाँ कितनी नाजुक हैं और ये इतने बड़े पहाड़ को उठाया हुआ है। कृष्ण के थोड़ा लग रहा था उनको पसीना भी आ रहा है गर्मी से, क्या करूँ मैं? तो ऐसा सुनकर मधुमंगल ने बोला, अरे भगवान बड़ा सुंदर लीला कर रहे हैं, चिंता नहीं करो। यशोदा मैया कर रहे हैं, कहते हैं, कृष्ण को कहती है, अरे तुमने ये क्यों किया, क्यों तुम इंद्र के यज्ञ को रुकवा दी, तुम जानते नहीं वो बड़ा शक्तिशाली राक्षस है, तेरे को क्या ज़रूरत थी ऐसा करने की? तो मधुमंगल ने बोला, ये तो अच्छा ही किया भगवान ने, अगर ऐसे नहीं देते इंद्र को दंड तो फिर हम कैसे सात दिन और रात एक साथ कृष्ण के संग खेल पाते? तो यशोदा मैया कहती, तेरे को अपने खेलने की लगी है, यहाँ देख नहीं रहा है तुम कि छोटा सा कन्हैया है और किस तरह से वो इतना भारी पर्वत उठा के रखा हुआ है। तो मधुमंगल कहते, कृष्ण ने कहा अपना पर्वत उठाया हुआ है, ये तो मैं अपने ब्रह्म तेज से इस गिरिराज जी को उठा के रखा हूँ, कृष्ण तो सिर्फ़ इसको नीचे उंगली लगा रहे हैं। तो यशोदा ने बोला, फिर इसको इतना पसीना क्यों आ रहा है, इतना थका हुआ क्यों लग रहा है, है? तो कृष्ण कहते हैं, माँ तुम चिंता नहीं करो, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, गिरिराज जी की पूजा की है आप लोगों ने, गिरिराज जी की परिक्रमा की है, इसलिए गिरिराज जी बड़े प्रसन्न हैं और आकाश में उड़ रहे हैं, मैं तो सिर्फ़ उंगली लगा रहा हूँ। तो मैया कहती फिर तो तुम्हें पसीना नहीं आना चाहिए ना। फिर वो गिरिराज जी से प्रार्थना करने लगी, हे गिरिराज जी, यदि मैंने आपकी थोड़ी सी भी सेवा की है, पूजा की है, तो आप बिल्कुल हल्के बन जाओ और मेरे जो कन्हैया है उसको कोई भी कष्ट नहीं हो। इस प्रकार से सारे ग्वाल बाल आनंद ले रहे थे। उधर गोपियाँ और विशेष रूप से राधा रानी के सुंदर रूप को देखकर एक बार कृष्ण का मन, कृष्ण तो मदन मोहन है, लेकिन राधा रानी मदन मोहन मोहिनी है, उनकी तरफ़ आकर्षित हो गया। और थोड़ा सा गिरिराज जी थोड़ा सा हिले होंगे तो सारे ग्वाल बाल बड़े चिंतित हो गए। और जो बड़े गोप थे उन्होंने सोचा कि भगवान थक गए हैं और सब अपनी छड़ियाँ लगा लगा कर छड़ी से गिरिराज जी को सपोर्ट देने लगे। तो मधुमंगल ने बोला, अरे तुम क्यों अपना समय नष्ट कर रहे हो? जो कृष्ण है बलराम के भाई हैं और बलराम तो शक्तिशाली हैं, इसलिए तुम केवल गिरिराज जी के बस नीचे डंडी छुआ रहे हो, कुछ नहीं होने वाला इससे। और यशोदा मैया फिर कहती हैं, अरे मैंने सुबल को ना कुछ भोजन दिया है, कुछ माखन दिया है, कुछ खाने को दिया है, तुम ज़रूर उससे ले लो कुछ कुछ। तो मधुमंगल कहते हाँ हाँ अब हम सब लोग मिलकर प्रसाद खाएँगे। तो यहाँ पर ये जो माता पिता थे, बड़े ग्वाल बाल थे, वो चिंता किए जा रहे हैं, चिंता किए जा रहे हैं और कृष्ण की चिंता को लेकर और उनको चिंतित कर रहे हैं। लेकिन इस चिंता के द्वारा कृष्ण के प्रति उनका प्रेम बढ़ रहा है। और इस तरह से कृष्ण कहते हैं कि हमने सात दिन और सात रात एक साथ बिताई हैं। भगवान के इस प्रताप को देखकर इंद्र आश्चर्यचकित रह गया और उसको बड़े लज्जा आई, शर्म आई और उसने समंतक पर्वतों को बोला, तुम जाओ। और जब बारिश रुक गई तो कृष्ण बोलते हैं, अब जाओ, सात दिन हो गए, सात दिन बात हो गई, अब अब आप सब लोग अपने घरों में जाओ। लेकिन कोई भी कृष्ण को छोड़कर जाना ही नहीं चाहता था। कुछ देर आगे चले गाय बछड़े, लेकिन जैसे उन्होंने कृष्ण को देखा, फिर वो दौड़ कर आ गई। और फिर कृष्ण ने बोला कि नहीं, अब आप जाओ और फिर हम कुछ लीलाएँ करेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि भगवान कृष्ण ने ये जो गोवर्धन की लीला किया, इसे बहुत भक्तों को आनंद दिया और हमारे लिए कुछ सिद्धांत भी स्थापित किए कि किस तरह से भगवान के संरक्षण में जो व्यक्ति रहेगा, भगवान उसको अवश्य रक्षा प्रदान करते हैं और जो भगवान का भक्त है, भगवान उसको आनंद वर्धन प्रदान करते हैं। हमने चर्चा किया था कि पहले किस प्रकार से भगवान के चरणों का स्पर्श करके गिरिराज जी प्रसन्न हो रहे थे और अब भगवान के हाथों का स्पर्श करके प्रमोद हो रहे थे। तो यहाँ पर बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि जब हम भगवान के सेवा करना प्रारंभ करते हैं तो भगवान हमारा मान वर्धन करते हैं। इस तरह से सब ग्वाल बाल चले गए। इधर इंद्र बड़ा हैरान, बड़ा परेशान, क्या करे? और वो जाते हैं अपने गुरु जी के पास। उनके गुरु हैं बृहस्पति। और वो कहते हैं, क्षमा याचना करते हुए कि गुरु जी आज मेरे से एक बहुत बड़ा गलती हो गया और मैंने वृंदावन को नष्ट करने का प्रयास किया, कृष्ण और कृष्ण के भक्तों को कष्ट देने का प्रयास किया। मैं कितना बड़ा मूर्ख था, मुझे समझ नहीं आया। अभी मुझे बताइए मेरे को क्या करना चाहिए। बृहस्पति ने उसको बहुत डांटा, तुम एक नंबर के महामूर्ख हो, तुम जानते नहीं हो कृष्ण परम भगवान है, उनकी अचिंत्य शक्तियाँ हैं। और बहुत डांटने के बाद उसने बोला, देखो मेरे, मेरी शक्ति के बाहर है ये, तुम क्या करो, ब्रह्मा जी के पास जाओ और ब्रह्मा जी तुम्हारे को कुछ सुझाव देंगे। इंद्र जाते हैं ब्रह्मा जी के पास ब्रह्मलोक में, और ब्रह्मा जी कहते हैं, अरे नाना, मैं आपकी कोई सहायता नहीं कर सकता, क्योंकि कुछ समय पहले की बात ही है। अभी जो गिरिराज जी की लीला है वो सातवें वर्ष में चल रही है, ब्रह्म विमोहन लीला छठवें वर्ष में थी। तो ब्रह्मा जी को याद था कि किस प्रकार से उन्होंने भी एक बहुत बड़ी गलती की थी। हाँ, ग्वाल बालों को, गोप कुमारों को चोरी किया था और फिर भगवान ने किस प्रकार से उनको विनम्रित, हम्बल्ड किया था। तो हम ब्रह्मा जी कहते कि नहीं, मैं तो इस समय कृष्ण को अपनी शक्ल दिखाने लायक भी नहीं हूं। इंद्र ने बोला, मैं क्या करूं, क्या करूं, मुझे कुछ उपाय बताइए। और तब ब्रह्मा जी ने बोला, तुम ऐसा करो, भगवान कृष्ण को गायें बड़ी प्रिय हैं। नमो ब्राह्मणे देवाय गो ब्राह्मण हिताय च। भगवान गायों से बड़ा प्रेम करते हैं, गायों का पालन करते हैं। तो तुम जाओ सुरभि गाय के पास, और यदि तुम सुरभि गाय को लेकर जाओगे तो सुरभि गाय के प्रेम के कारण भगवान तुम्हारी प्रार्थनाओं को जरूर सुनेंगे और क्षमा कर देंगे। तो हम देखते हैं यहाँ पर कि पूरे देवताओं का राजा इंद्र है और एक तरफ एक साधारण सिंपल सी गाय है सुरभि, और Indra अपने सारे साज सामान के संग सुरभि के पास आता है और उनसे प्रार्थना करता है कि आप मेरा मदद कीजिए। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जब हम भगवान की आज्ञा का पालन ना करके भगवान से अलग होते हैं तो हमारे में योग्यता नहीं है कि हम डायरेक्टली भगवान की सेवा कर सके। तो जो लोग भगवान को प्रिय हैं, भगवान जिनसे प्रेम करते हैं, उनके माध्यम से ही हम भगवान के पास पहुँच सकते हैं और फिर भगवान से क्षमा याचना कर सकते हैं। कृष्ण को हमारे शक्ति, हमारी सुविधाएँ, हमारे पास कितना धन है, कितना ऐश्वर्य है, उससे कोई मतलब नहीं। कृष्ण सरल स्वभाव वाले भक्तों की प्रेम भक्ति से प्रसन्न हो सकते हैं। जो सिंप्लिसिटी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट गुण है। श्रील भक्ति सिद्धांत लिखते हैं कि भक्ति का जो सबसे पहला नींव है, वो सरलता है। भगवान राम भी कह रहे हैं ना, मोहे छल छिद्र कपट ना भाव। सरलता simplicity Krishna is simple for simple hearted भगवान सरल हृदय वालों के लिए बड़े सरल हैं and Krishna is crooked for crooked hearted और जो थोड़े टेढ़े मेढ़े गड़बड़ करने वाले हैं, भगवान के लिए बड़े टेढ़े मेढ़े हैं हाँ। तो ये सरलता हमारे जीवन में बड़ी आनी चाहिए, इस लीला से हम समझ सकते हैं। सरलता का एक तो मतलब है कि ईमानदार होना, डुप्लीकेट नहीं होना। हमें स्वीकार करना चाहिए कि भगवान ने हमें सारी शक्तियाँ दी हैं, बुद्धि दी है, सारी सुविधाएँ भगवान के द्वारा दी गई हैं। तो जो भी हम कार्य कर रहे हैं वो भगवान की कृपा से कर रहे हैं। भगवान की कृपा को स्वीकार करना और उनका धन्यवाद करना ईमानदारी के साथ, ये भी एक सिंप्लिसिटी है। और एक सिंप्लिसिटी जो भी हमें मिला है उससे हमें संतुष्ट रहना चाहिए। प्रभुपाद लिखते हैं कि भगवान का भक्त जो भी उसके पास है उससे सरल चीज़ संतुष्ट रहता है। उसको बड़ी बड़ी पोजीशंस या नेम फेम नहीं चाहिए। भगवान का नाम जब कीर्तन करना आता है, भगवान की सेवा करना आता है, भगवान का प्रचार करना आता है। तो इसलिए ये जो सरलता है वो हमारे आध्यात्मिक जीवन में बड़ा महत्व रोल करती है, खासकर से वृंदावन धाम। वृंदावन धाम में सब लोग बड़े सरल हैं, गोपियां सरल स्वभाव की हैं, ग्वाल बाल, गायें, बछड़े, नंद महाराज, यशोदा, कोई बहुत ज्यादा भौतिक दृष्टि से कोई ज्ञानी या उनके पास कोई भौतिक सुविधाएँ नहीं है, लेकिन बड़ा सरल हृदय है उनका और इसलिए कृष्ण उनसे प्रेम करते हैं। तो यदि हम अपने हृदय को सरल और स्वच्छ बनाएँगे तब हमारे को कृष्ण प्राप्त हो सकते हैं। तो अब सुरभि के पास गए हैं और सुरभि के तो सब बछड़े बच, जो गाय बछड़े हैं वो सब उनके बच्चे ही हैं। तो सुरभि ने देखा कि अब इंद्र पश्चाताप कर रहे हैं, उनके हृदय में पश्चाताप है, तो वो कहती कोई बात नहीं, तुम चिंता नहीं करो, तुम मेरे संग चलो। और सुरभि फिर इंद्र को लेकर आती है और यहाँ पर देखते हैं कि कृष्ण को इस बात का पता होता है। हम यहाँ भागवतम के अब नेक्स्ट श्लोक से पढ़ रहे हैं, ये अध्याय छब्बीसवां है।
और सॉरी हाँ छब्बीसवें अध्याय को हम पढ़ेंगे। तो उससे पहले हम देखते हैं कि सुरभि ये कृष्ण के गोवर्धन पर्वत उठाने और भयंकर वर्षा से व्रजवासियों की रक्षा करने के बाद गौओं की माता सुरभि गोलोक से कृष्ण का दर्शन करने आई और उनके साथ इंद्र थे। हाँ। तो प्रभु लिखते सुरभि तो प्रसन्नतापूर्वक कृष्ण का दर्शन करने गई थी, किंतु इंद्र डरते डरते गए थे। सुरभि को तो भगवान सुरभि पालायंतम बड़े प्रिय हैं, इंद्र को डर लग रहा था। प्रभु लिखते हैं, अपने वृंदावन संगियों को इंद्र के अपमानजनक आक्रमण से बचाने के लिए कृष्ण को असामान्य युक्तियों का सहारा लेना पड़ रहा था। इंद्र निश्चित रूप से लज्जित था और अपने भविष्य के प्रति हताश था। उसने अनुचित कर्म किए थे, इसलिए डरते हुए ब्रह्मा की शरण में गए थे और ब्रह्मा ने उनको आदेश दिया था कि सुरभि को लेकर जाओ। तो अगले श्लोक में लिखते हैं कि भगवान सर्वज्ञ हैं, भगवान सब कुछ जानते थे। भगवान जानते थे कि अब ये इंद्र जो है वो सुरभि के पास गए और सुरभि को लेकर आ रहे हैं। तो भगवान नहीं चाहते थे कि इंद्र को और लज्जित होना पड़े और उसको डाउन किया जाए। तो भगवान जानकर सारे ग्वालों वालों के संग खेलते खेल रहे थे उसमें, उनको छोड़कर अकेले में आते हैं। लिख रहे हैं कि भगवान का अपमान करने के कारण इंद्र अत्यंत लज्जित था एकांत स्थान में। तो भगवान ऐसे अकेले रहते नहीं हैं, लेकिन क्योंकि वो इंद्र की मनोभावना को जानते थे, इसलिए एकांत स्थान में आते हैं। इससे पहले असली में हमने अध्याय ये छब्बीसवां भी पढ़ना है। बड़ा सुंदर है कि इधर इंद्र तो बृहस्पति जी के पास चला गया और अपनी प्लानिंग कर रहा है कैसे मैं करूं। इधर जब गोपों ने गोवर्धन पर्वत उठाने जैसे कृष्ण के कार्य को देखा तो बड़े विस्मित हो गए, वो आश्चर्यचकित हो गए। उनकी दिव्य शक्ति को ना समझने के कारण वो नंद महाराज के पास गए और कहते हैं, छोटे मोटे असुर मारते देखा था ग्वाल बालों ने, गोपों ने, लेकिन आज सात दिन तक इतने बड़े पर्वत को धारण करके रखा उन्हें, वो भी इतनी तेज बारिश में तो बड़े आश्चर्यचकित थे। हम्म। गोवर्धन पर्वत उठाने की लीला के समय ग्वालों ने भगवान के कार्य को छानबीन किए बिना केवल आनंद लूटा। जब लीला चल रही थी तब तो भगवान के संग भक्त लोग आनंद ले रहे थे, लेकिन बाद में जब वो घर लौटे तो उनके मन में चिंता उठने लगी। उन्होंने सोचा, अब तक तो हमने बालक कृष्ण को गोवर्धन पर्वत उठाते अपनी आंखों से देख लिया है और हमें स्मरण भी है कि किस तरह पूतना और अनेक असुरों को इसने मारा है, जंगल की आग बुझाई है। उस समय हमने सोचा था कि ब्राह्मणों के आशीर्वाद से या नंद महाराज के सौभाग्य से इस बालक पर नारायण की कृपा है जिसके कारण ये कार्य कर रहा है। लेकिन लगता है ये सारी हमारी कल्पनाएं झूठी हैं, क्योंकि एक सात साल का सामान्य बालक इस तरह पूरे सात दिनों तक पर्वतराज को उठाए नहीं रख सकता। कृष्ण मानव नहीं है, वे अवश्य ही स्वयं भगवान होंगे।
लेकिन दूसरी ओर जब हम दुलारते हैं कृष्ण को तो उसे बड़ा अच्छा लगता है, हैं? वो बड़े भोले भाले ग्वाले की तरह घूमता है, भूखा प्यासा होने लगता है, दूध दही चुराता है, शैतानी करता है, झूठ बोलता है, बाल को ऐसे बातें करता है। तो यदि ये सचमुच भगवान है तो फिर ऐसी बातें क्यों करता है? तो इस सच्चाई को जानने के लिए वो आते हैं नंद महाराज के पास और कहते हैं, जब ये बालक ऐसे अद्भुत कार्य करता है तो फिर किस तरह हम जैसे संसारी व्यक्तियों के बीच में उसने जन्म लिया है, अद्भुत कार्य कर रहे हैं, ऐसा जन्म तो उसके लिए घृणित लगेगा। हम्म। ये सात वर्ष का बालक, ये सब गोप बोल रहे हैं भगवान नंद महाराज से, ये सात वर्ष का बालक किस तरह विशाल गोवर्धन पर्वत को खेल खेल में एक हाथ से उसी तरह उठाए रखा जिस तरह से बलशाली हाथी कमल के फूल को उठा लेता है। गुणगान कर रहे हैं उनका। अभी इसने अपनी आँखें भी नहीं खोली थी और निरा बच्चा ही था कि इसने बलशाली राक्षसी पूतना के स्तन का दूध पिया और उसी के साथ उसके प्राण भी चूस लिए, जिस तरह काल की शक्ति मनुष्य के शरीर से यौवन चूस लेती है। स्मरण कर रहे हैं कृष्ण का। अरे अभी इसने आँखें भी खोलना ठीक से नहीं सीखी थी, छह दिन के थे और पूतना से प्राण उसके चुरा लिए थे। जिस प्रकार की काल जो है वो यौवन को चुरा लेता है। यहाँ पर ग्वालों का कहने का अर्थ है कि ऐसा बालक जिसने अभी आँखें भी नहीं खोली थी, वह किस तरह इतनी शक्तिशाली राक्षसी को मार सकता है। अब उनको डाउट लगा ये, ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। एक बार जब कृष्ण तीन मास के छोटे शिशु थे और रो रहे थे तो एक बड़े से छकड़े के नीचे लेटाए हुए अपने पांव को ऊपर चला रहे थे, तब छकड़ा गिर गया और उलट गया क्योंकि उन्होंने अपने पांव से अंगूठे से इस पर प्रहार किया था। इस तरह वो याद कर रहे हैं सारी। पहला पूतना, फिर शकटासुर का वध। फिर एक वर्ष की आयु में जब वे शांतिपूर्वक बैठे थे तो तृणावर्त नामक असुर ने उनको आकाश में उड़ा ले गया था, किंतु बालक कृष्ण ने उस असुर की गर्दन दबोच ली, जिससे उसे महान पीड़ा हुई और वो नीचे गिर पड़ा। फिर उन्होंने तृणावर्त का वध किया था। वो सोच रहे हैं किसी को विश्वास नहीं होगा कि एक वर्ष का बालक उस असुर को मार सकता है जो उसका अपहरण करके आकाश में ले गया था। फिर उसने एक बार अपनी माता से जब रस्सियों के संग बंध गया था उखल से, तो अपने हाथों के बल रेंगते हुए उखल से दो अर्जुन वृक्षों को खोल कर उखाड़ दिया। अनेक बार ग्वाल बालों और बलराम के साथ वो जब गायें चरा रहे थे तो बकासुर राक्षस को मार डाला, केवल चोंच पकड़ के। फिर वत्सासुर बछड़े को मार डाला और फिर बलराम समेत उन्होंने धेनुकासुर के वध किया और तालवन में हमें आनंद दिया। फिर वो कहते प्रलंबासुर को भगवान बलराम जी द्वारा मारकर कृष्ण ने ग्वाल बालों और पशुओं की दावानल से रक्षा की। फिर उन्होंने कालिया नाग से हमारी रक्षा की और उसे विनीत बनाकर यमुना के सरोवर में बलपूर्वक निकाल दिया।
हे नंद महाराज, हमें तो समझ नहीं आ रहा है, हम और ब्रज के सारे वासी क्यों आपके पुत्र के प्रति अपना निरंतर स्नेह त्याग नहीं पा रहे हैं? और वे भी हम लोगों के प्रति स्वतः इतना आकृष्ट क्यों है? बड़ा महत्वपूर्ण बात है। सब, हम सबका स्वाभाविक कृष्ण के प्रति प्रेम और आकर्षण है और होना चाहिए। प्रभु लिखते कृष्ण सर्व आकर्षक हैं। वृंदावन वासी भगवान कृष्ण के प्रति अपना अनुराग छोड़ नहीं पाए। उनके प्रति निवासियों को प्रवृत्ति विशेष रूप से आस्तिक नहीं थी, क्योंकि उन्हें विश्वास नहीं था कि वे ईश्वर हैं। वो भी एक तरह से आस्तिक नहीं थे, क्योंकि वो मान ही नहीं थे कि वो भगवान है। किंतु वे उन सबों के प्रेम के आकृष्ट रहते, क्योंकि ईश्वर होने के नाते वे सर्व आकर्षक हैं। ग्वालों ने यह भी पूछा, बालक कृष्ण क्यों हम सबके प्रति अनुराग में हैं? वस्तुतः भगवान सारे जीवों से प्रेम करते हैं। तो देखिए, सब जीवों का भगवान के प्रति स्वाभाविक आकर्षण है, लेकिन हम भूल गए हैं, इसलिए हम भगवान से विमुख हो गए हैं। और इसी तरह भगवान भी सभी जीवों से प्रेम करते हैं, क्योंकि वो उनकी संतानें हैं। भगवत गीता के अंत में भगवान कह रहे हैं कि स्नेह की घोषणा करते हुए कह रहे हैं कि सबको उनकी शरण में आना चाहिए जिससे कि उनको प्रेम दे सके। चैतन्य महाप्रभु भी कृष्ण की स्तुति करते कहते हैं, हे प्रभु, आप मुझ पर अत्यंत दयालु हैं, लेकिन मैं इतना भागा हूँ। आई है, वो कह रहे हैं ना दूसरे श्लोक में, दुर्दैवम, कि मेरा दुर्भाग्य क्या है कि मेरे अंदर आपके प्रति प्रेम नहीं है। तो सब लोगों का स्वाभाविक कृष्ण के प्रति आकर्षण है और कृष्ण भी स्वाभाविक सबके प्रति आकर्षण रुचि रखते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश हम भगवान के विरुद्ध हैं। हम्म। हमें इस मूर्खता का उत्तरदायित्व अपने ऊपर लेना चाहिए। It's our responsibility क्योंकि ईश्वर की शरण में जाना या ना जाना हमारी स्वतंत्रता की दुरुपयोग के कारण है। हम्म। कृष्ण भावना आंदोलन बद्ध जीवों को अपनी मूल आनंदमय चेतना, जो कि भगवत प्रेम है, जागृत करने का सक्षम कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहा है। देखिए प्रभुपाद जी मेन बात यहाँ पर बता गए कि हमारा पर्पस क्या है? कृष्ण भारत आंदोलन का कि जो सुप्त प्रेम है, कृष्ण प्रेम, नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम, साधु का बनाए, श्रवणादि शुद्ध चित्त करे उदय। श्रवण के द्वारा इस कृष्ण प्रेम को दोबारा जागृत किया जाए। प्रभु जी मेरी संस्था का एक ही लक्ष्य है, कृष्ण प्रेम को जागृत करना। जिस प्रकार से वृंदावन वासियों का कृष्ण के प्रति स्वाभाविक प्रेम था, उस तरह हम जीवों का भी कृष्ण के प्रति स्वाभाविक प्रेम है। ये जो दसवां कदम पढ़ रहे हैं तो इसको प्रभुपाद ने अपने समय में कृष्णा बुक के रूप में ट्रांसलेट करके लिखा था। तो कृष्णा बुक के फॉरवर्ड प्रस्तावना में उनके एक फॉलोअर थे जिनका नाम था जॉर्ज हैरिसन। काफी बड़े सिंगर थे वो उस समय, अमेरिकन पॉप सिंगर थे। तो उन्होंने उसके फॉरवर्ड में एक लाइन लिखी है, everyone is looking for Krishna, some know it, some don't know it. कह रहे सब लोग कृष्ण को ढूंढ रहे हैं, लेकिन कुछ जानते हैं कुछ नहीं जानते हैं। क्यों? क्योंकि सब लोग आनंद को ढूंढ रहे हैं और कृष्ण परम आनंद के स्रोत हैं। तो सब लोगों का स्वाभाविक कृष्ण के प्रति आकर्षण होना चाहिए, लेकिन कुछ जानते हैं कुछ नहीं जानते हैं।
आगे कहते कहाँ तो ये सात वर्ष का बालक और कहाँ ये विशाल गोवर्धन पर्वत। सारी लीलाएँ रिवाइज कर ली ग्वाल बालों और गोपियों ने। और अब कह रहे गोवर्धन पर्वत, अरे ये हे ब्रजराज, हमारे मन में आपके पुत्र के विषय में शंका हो रही है। हा? तो नंद महाराज ने सोचा, अरे अगर उनको थोड़ी बात बता ही देता हूँ, नहीं तो सोचेंगे पता नहीं भगवान है, फिर इनके ऐश्वर्य भाव में आ जाएँगे और हमारे प्रेम में कोई कमी आ जाएगी। तो नंद महाराज कहते हैं, हे ग्वालों, जरा मेरी बातें से सुनो। मेरे पुत्र के विषय में जो आपकी शंकाएँ हैं ना, उन्हें दूर करो। कुछ समय पहले गर्ग मुनि ने इस बालक के विषय में मुझसे इस प्रकार कहा था। कब कहा था? जब एक बार वसुदेव जी के कहने पर गर्ग मुनि आए थे उनका नामकरण करने के लिए। और हम सबको याद है किस प्रकार से गर्ग मुनि ने कहा था कि मैं तो यदुवंशियों का पुरोहित हूँ तो यदि उनको पता चल गया कंस को कि मैंने आपके बालक का नामकरण किया है तो वो सोचेगा कि आपका बालक वसुदेव का बालक है और मार देगा। इसलिए दोनों ने डिसाइड किया था नंद महाराज और गर्ग मुनि के चलो गौशाला में चुपके से इनका नामकरण कर देंगे। तो और वहाँ जाकर जब उनका नामकरण किया तो नंद महाराज को उन्होंने कुछ बातें बताई थी, वही बातें अब वो शेयर कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं? गर्ग मुनि ने कहा था, आपका पुत्र कृष्ण हर युग में अवतार के रूप में प्रकट होता है। भूतकाल में उसने तीन रंग श्वेत, लाल और पीता धारण किए थे और अब वे श्याम वर्ण में प्रकट हुआ है। हम्म। तो अगले छह श्लोकों में जो गर्ग मुनि ने बोला उसको रिपीट कर रहे हैं। अनेक कारणों से आपका यह सुंदर पुत्र कभी वसुदेव के पुत्र के रूप में प्रकट हुआ था, अतः विद्वान जन इसको वासुदेव भी कहेंगे। तो भगवान का नाम वासुदेव है, उनके पिता का नाम वसुदेव है। तुम्हारे इस पुत्र ने अपने दिव्य गुणों और कर्मों के अनुसार अनेक रूप और नाम लिए हैं, हैं? और उनका नाम कृष्ण है। गोकुल के ग्वालों के दिव्य आनंद में वृद्धि करने के लिए ये बालक सदैव तुम सबका कल्याण करेगा। गोकुलानंदन, भगवान का एक नाम है गोकुल नंदन, गो, गोप गोकुल नंदन, गोकुल के पुत्रों के रूप में ग्वालों के परिवार में उत्पन्न ग्वाल बाल हैं, हैं? तो गोकुल के ग्वालों के दिव्य आनंद में वृद्धि करने वाला ये बालक जो है वो सदैव तुम्हारा कल्याण करेगा और उसकी कृपा से तुम सारे कष्टों से मुक्त हो जाओगे। ये सब बातें गर्ग मुनि ने नंद महाराज को बोली थी। आखिर में कह रहे हैं, हे नंद महाराज, इतिहास में अंकित है कि जब अनियमित और अक्षम सरकार होती है और इंद्र का सिंहासन से उतार दिया जाता है और ईमानदार लोग चोरों द्वारा सताए जाते हैं, तो ये बालक उनका दमन करने के लिए प्रकट होता है। असुरगण देवताओं को हानि नहीं पहुंचा सके, क्योंकि क्यों नहीं सकते, क्योंकि भगवान विष्णु सदैव उनके पक्ष में रहते हैं। इस प्रकार सर्वमंगलमय कृष्ण से अनुरक्त कोई भी व्यक्ति, यहाँ इंपॉर्टेंट बात है, भगवान से अनुरक्त कोई भी व्यक्ति समस्त शस्त्रों द्वारा पराजित नहीं कह सकता।
तात्पर्य प्रभाव लिख रहे हैं, जिस प्रकार भगवान कृष्ण के संगी कंस द्वारा पराजित नहीं किए जा सके, उसी तरह उनके आज के भक्तगण भी आसुरी प्रतिद्वंदियों द्वारा पराजित नहीं किए जा सकेंगे। ना ही भगवान के भक्तगण आंतरिक शत्रुओं से या भौतिकवादी इंद्रियों द्वारा पराजित होते हैं, भगवान उनकी रक्षा करते हैं। खासकर जितने ये असुर भगवान मार रहे हैं तो ये हमारी इंद्रियों और इंद्रियों के द्वारा उत्पन्न किए अनेक शत्रु हैं, काम, क्रोध, लोभ, द्वेष, ईर्ष्या, अहंकार। तो भगवान स्वयं इनका दमन करते हैं भक्तों के ऊपर। अतएव हे नंद महाराज, आपका ये बालक नारायण सरीखा है, जैसे ही है। ये आपके दिव्य गुण, ऐश्वर्य, नाम, यश का में बिल्कुल नारायण जैसा है। अतः इसके कार्यों से आपको चकित नहीं रहना चाहिए। नंद महाराज जब ये कहा तो वो सोच रहे कि जी कृष्ण हमें क्लेश से दूर रखता है। गोप लोग सोच रहे होंगे, अरे नंद महाराज, आपने हमें तक तो बताया ही नहीं अभी तक कि आप गर्ग मुनि से मिले थे, इसका नाम ग्रहण किया था। उनको थोड़ा दुख हुआ। पर नंद महाराज ने कहा, अरे भाई, उस समय ऐसी परिस्थिति नहीं थी। फिर यहाँ लिखते हैं शुकदेव गोस्वामी हाँ कि वृंदावन वासियों ने अपने घर में लाई सुगंधी मालाएँ और वस्त्रों की भेंट से नंद और कृष्ण को सम्मानित किया। तो नंद महाराज ने कहा कि गर्ग मुनि के कथन को सुनकर वृंदावन के वासी सारे बड़े प्रसन्न हो गए, उनका विस्मय जाता रहा और वे आदर पूर्वक नंद महाराज और भगवान कृष्ण की पूजा करने लगे। और फिर इस तरह से इस चैप्टर का अंतिम श्लोक था, शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, अपना यज्ञ भंग किए जाने पर इंद्र क्रोधित हुआ था और उसने गोकुल पर वर्षा की थी, वज्रपात किया था, तेज हवा के साथ ओले गिराए थे, पशु और स्त्रियों की कष्ट हुआ था। जब दयालु प्रकृति वाले भगवान कृष्ण ने उन सब की दशा देखी थी जिन्हें उनके छोड़कर कोई और शरण नहीं थी तो वे मंद मंद हंसने लगे थे और एक हाथ में उन्होंने गोवर्धन पर्वत को उठा लिया, जिस तरह से कोई छोटा सा बालक खेलने के लिए कुकुरमुत्ते को उखाड़ लेता है। इस तरह से उन्होंने ग्वाल समुदाय की रक्षा की। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, गौओं के स्वामी और इंद्र के मिथ्या गर्व को खंडित करने वाले वे ही गोविंद हम सब पर प्रसन्न हों। तो शुकदेव गोस्वामी जहाँ एक तरफ़ भगवान की लीलाओं का वर्णन कर रहे हैं, वहीं हम सब लोगों के लिए प्रार्थना भी कर रहे हैं कि भगवान हम सब पर प्रसन्न हो। जैसे कमल हमने ये प्रार्थना पढ़ी थी राजा कुलशेखर की, है, कृष्णो रक्षतु तो नो जगत गुरु कृष्ण मध्यम सदा, कि तीनों के गुरु कृष्ण हमारी रक्षा करें। कृष्ण ने समस्त शत्रु का वध किया है, कृष्ण को हमारा नमस्कार है, मैं कृष्ण का दास हूँ, ये संपूर्ण ब्रह्मांड भगवान के भीतर है, इसलिए मैं कृष्ण से प्रार्थना करता हूँ कि वो मेरी रक्षा करें। तो इस तरह से यहाँ पर ये सारा घर में काम चल रहा था और फिर ग्वाल बालों के संग कृष्ण खेलने चले गए। तो हम बता रहे थे कि किस तरह से सुरभि के साथ इंद्र आते हैं और इस बात को समझ जाते हैं कौन, कृष्ण, इसलिए एकांत में आते हैं। तो हम सताईसवें अध्याय के दूसरे श्लोक पे आ जाते हैं दोबारा से। भगवान का अपमान करने कारण इंद्र अत्यंत लज्जित था, उसको बड़ी शर्म आ रही थी। एकांत स्थान में उनके पास जाकर इंद्र उनके चरणों पर गिर पड़ा। तो भगवान नहीं चाहते थे कि अगर सबके सामने आएगा और इंद्र गिरेगा तो इंद्र की बेइज्जती और होगी। पहले ही हो चुकी है बेइज्जती। पहले ही उसने अपना सारा प्रयास लगा के वृंदावन को डुबोने की कोशिश की थी और he was already embarrassed and humbled तो भगवान कहते नहीं नहीं चल गलती हुई। तो एकांत में आए थे। भगवान कह रहे थे ग्वाल बाल को चलो जाओ तुम खेलो और मैं देख के आता हूँ कोई बारिश हुई है इतना तेज कोई नुकसान तो नहीं होगा गोवर्धन पर्वत को। इस बहाने से घूमते घूमते भगवान इधर आ गए थे। वो कहाँ था एकांत स्थान? गोवर्धन पर्वत की तलहटी पर। भगवान कृष्ण इंद्र को मिलने के लिए एकांत स्थान प्रदान करना चाह रहे थे, जिससे वे और आगे अपमानित ना हो। भगवान बड़े सेंसिटिव हैं उस एंगल से। अपने भक्तों को दंड ज़रूर देते हैं, लेकिन उतना दंड देते हैं जितना वो सहन कर पाए। इंद्र आत्मसमर्पण कर, करने और क्षमा याचना करने आया था, अतः भगवान उसे एकांत में ऐसा करने की अनुमति दे रहे थे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। यदि कोई व्यक्ति आपसे क्षमा याचना कर रहा है, अपनी गलती सुधारने के लिए आया है तो उसको एकांत में अवसर देना चाहिए, क्योंकि बाकी सब लोग शायद उस बात को समझ नहीं पाएँगे, उसका मज़ाक उड़ाएँगे। तो भगवान इस बात को प्रदर्शित कर रहे हैं। अब तक इंद्र सर्वशक्तिमान कृष्ण की दिव्य शक्ति को सुन और देख चुका था। एक तो उसने खुद देखा कि मैंने इतना प्रयास किया, बादलों को लेकर आया, तेज आंधी तूफ़ान लाया और फिर भी कृष्ण को नहीं हुआ। और कहां सुना कहां था उसने? जब ब्रह्मालोक में गया था ना अभी, पहले गुरुजी सुना, फिर ब्रह्मा जी सुना, तो सुन भी लिया, देख भी लिया। भगवान किस तरह से तीनों जगत के स्वामी हैं और अब उसका मिथ्य गर्व चूर हो गया था। याचना के लिए पहले तो क्या किया, गिर गया भगवान के चरण कमलों पे, सूर्य के समान तेज मुकुट वाले। भगवान के चरणों में भी प्रकाश है, भगवान के चरणों के नाखूनों से जो प्रकाश निकल रहा है वही ब्रह्म ज्योति है। और इंद्र के मुकुट में भी सूर्य जैसा प्रकाश है, तो सूर्य के समान जो प्रकाश है वो गिरकर भगवान के चरणों के प्रकाश में लीन हो रहा है। याचना के लिए दोनों हाथ जोड़कर उसने भगवान को प्रार्थना करना शुरू किया। क्या प्रार्थना करता है वो? विशुद्ध सत्वम तव धाम शांतम तपोमयम ध्वस्त रजस्तमस्कम। विशुद्ध सत्वम तव धाम शांतम। धाम के कई अर्थ बता रहे हैं प्रभुपाद जी श्रीधर गोस्वामी की टीका में से। और धाम का एक शब्द यहाँ शरीर से भी है कि आपका जो शरीर है, दिव्य शरीर, वो सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण से परे है, तीनों गुणों से ऊपर विशुद्ध सत्वम। हमने चर्चा की ना शुद्ध सत्व, तो तमोगुण, रजोगुण और सतोगुण ये तीनों भौतिक प्रकृति के तीन गुण हैं। ज्यादा से ज्यादा देवता लोग हैं वो सतोगुणी हो सकते हैं, लेकिन इंद्र कह रहा है कि आप हमारे सबसे ऊपर शुद्ध सतोगुण, विशुद्ध सत्वम, विशेष रूप से शुद्ध सत्व है। तब धाम शांतम है, आप क्या है, अपरिवर्तनीय है। शांतम मतलब अद्वैतम अजीतम अनादि अनंत रूप, कितने सालों से भगवान है, लेकिन अपवर्त अपरिवर्तनीय है। हम्म? सदैव एक ही रूप में रहते हैं। शांतम का अर्थ अविचलित भी है, काम से मुक्त या शुद्ध भी हो सकता है। वैदिक दर्शन के अनुसार इस जगत के सारे परिवर्तन रजो और तमोगुण से उत्पन्न होते हैं। ये श्लोक कई प्रकार से इस बात पर बल देता है कि भगवान कृष्ण प्राकृतिक गुणों से मुक्त हैं। फिर वो क्या कहते हैं? ध्वंस्त ध्वंस्त रजस्तमस्कम। मतलब कि आपके संपर्क में आने से रजोगुण और तमोगुण ध्वंस होता रहता है। जो व्यक्ति आपका गुणगान करता है, वो रजो और तमोगुण से दूर हो जाता है। जैसे हम सुनते हैं ना, भगवान का एक नाम है उत्तम श्लोक। का तमोगुण से उठाने वाले हैं भगवान के दिव्य श्लोक। परिवर्तन से विचलित नहीं होते, ज्ञान से चमकते रहते हैं। आपके भीतर माया और अज्ञान पर आश्रित, आपके भीतर माया और अज्ञान पर आश्रित भौतिक गुणों का प्रभाव नहीं पाया जाता है। तो इंद्र अब भगवान की स्तुति कर रहे हैं। ये सोच रहा होगा, भगवान तो ये बोलेंगे, अरे मैंने देखो तुम्हारा पूजा बंद करवा दिया और तुम्हारे को जो पूजा में मिलने वाला था वो मैंने सब गोवर्धन को दिलवा दिया। अर्जुन तो इंद्र कह रहे हैं, नहीं नहीं, असली मैं आपकी माया से विमोहित हो गया था, लेकिन आप किसी भी प्रकार की जो माया और अज्ञान का प्रभाव आपके ऊपर नहीं होता, मैं आपकी माया से मोहित हो गया था। इस प्रकार काफी लंबा तात्पर्य में बता रहे हैं प्रभुपाद जी किस प्रकार से भगवान तपोमयम है, ज्ञान से पूर्ण है और भगवान का दिव्य शरीर भी तपस्या से हुआ है। तो यहाँ पर श्रीधर गोस्वामी भगवान की स्तुति वर्ग कर रहे हैं। आगे कहते हैं इंद्र, तो भला आप में अज्ञानी व्यक्ति के लक्षण लोभ, काम, क्रोध, ईर्ष्या किस तरह रह सकते हैं? क्योंकि इनकी उत्पत्ति तो संसार में मनुष्य की पूर्व लिप्तता के कारण होती है। वो असली में अपनी बात को कहना होता है कि मेरे अंदर लोभ है, काम है, क्रोध है, ईर्ष्या है और मैं इस संसार में फंसा हुआ हूं, लेकिन आप तो क्या है, तीनों चीजों से मुक्त हैं। फिर भी हे परमेश्वर, आप धर्म की रक्षा करने और दुष्टों का दमन करने के लिए उन्हें दंड देते हैं। तो कह रहा है कि आपने जो दंड दिया है ना, वो मुझे बिल्कुल ठीक है, क्योंकि आप धर्म की रक्षा करने के लिए, धर्म संस्थापनार्थ आया, धर्म की रक्षा करने के लिए आते हैं, दुष्टों का दमन करने के लिए आते हैं। हाँ? तो प्रभुपाद जी लिखते हैं कि एक अबोध अजनबी व्यक्ति कृष्ण द्वारा गोवर्धन धारण लीला की व्याख्या इस प्रकार कर सकता है कि वृंदावन के निवासी वैदिक नियमों के अनुसार स्वर्ग के देवता इंद्र को कुछ भेंट चढ़ाने के लिए बाध्य थे। बालक कृष्ण ने इंद्र के पद की अवहेलना करके इन भेंटों को हरण करके उन्हें अपना आनंद ले, ले लिया। लेकिन जब इंद्र ने कृष्ण और उनके संगियों को दंडित करना चाहा तो भगवान ने इंद्र के प्रयास को विफल कर दिया, उसे अपमानित किया और उसके गर्व और उसके साधनों का समाप्त कर दिया। लेकिन इस श्लोक में ऐसी हल्की व्याख्या का प्रतिवाद किया गया है। यहाँ देवराज इंद्र कृष्ण को भगवान कहकर संबोधित कर रहा है, जिससे सूचित होता है कि कृष्ण कोई सामान्य बालक नहीं है। तो कुछ लोग कह सकते हैं कि भाई इंद्र जो कर रहा था गलत खाना कर रहा था, वो बारिश दे रहा उसको मिलना चाहिए था। लेकिन यहाँ सभी इंद्रियों के स्वामी हैं, सभी इंद्र ब्रह्मा के स्वामी हैं। हम्म।
तुम्ही सर्वेश्वर ईश्वर ब्रजेंद्र कुमारा। सभी ईश्वरों के भी ईश्वर हैं भगवान कृष्ण। ईश्वर परमा कृष्णा सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। यहाँ कह रहे हैं भगवान आप सर्वश्रेष्ठ है। इंद्र वास्तव में, प्रभु लिखते हैं, इंद्र वास्तव में कृष्ण का विनीत सेवक है, जिस भाव को अब वह स्मरण करने लगा है। आगे कहता है, आप इस संपूर्ण जगत के पिता, आध्यात्मिक गुरु और परम नियंता हैं। ये सब प्रार्थनाएँ हैं, कुछ कुछ शब्द हमें याद रखने चाहिए और भगवान के आगे बोलने चाहिए, क्योंकि हमारे में इतनी योग्यता नहीं है कि हम स्वयं प्रार्थना कर सकें। पापियों को भी उन्हीं के हित के लिए दंड दिया जाता है, देते हैं आप। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जैसे पिता अपने पुत्र को दंड देता है उसका उद्धार करने के लिए, तो पापियों को उनके हित के लिए आप दंड देते हैं। हमें जब दंड मिलता है तो प्राय अपनी कमियों को छुपाने का कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर इंद्र कह रहा है कि नहीं, मैंने गलती की है। स्वेच्छा से लिए जाने वाले विविध अवतारों में आप उन लोगों का मिथ्य दर्प घमंड दूर करते हैं जो अपने को इस जगत का स्वामी मान बैठते हैं। समझ रहा है? मूर्ख और श्रद्धाहीन छद्म पुरोहित ईश्वर की कहकर आलोचना करते हैं कि प्रकृति जीव कार्यों द्वारा जीवों को दंड देते हैं, किंतु चाहे वे अप्रत्यक्ष रूप से प्रकृति के माध्यम से दंड दें या अपने अवतारों के रूप में, भगवान को दंड इसलिए देते हैं जिससे कि हम अपना मिथ्य अहंकार दूर कर सके। कहा गया है कि बिना प्रताड़ना के बालक बिगड़ जाता है, ये सत्य है। ये तो भगवान का अनुग्रह है कि वे हमारे दुराचरण का सुधारने का प्रयत्न करते हैं। यद्यपि श्रद्धाविहीन लोग इस पितृतुल्य निगरानी की आलोचना करते हैं। तो जब बच्चे बड़े होकर बिगड़ जाते हैं तब लोगों को समझ आता है अरे हमने सुधारा नहीं। लेकिन ये माता पिता की विशेष कृपा है अगर वो सुबह शुरू से ही उनको सुधारते हैं। अब इंद्र कह रहा है, मुझ जैसा मूर्ख जन जो अपने को जगत का स्वामी मान बैठते हैं, तुरंत ही अपने मिथ्या गर्व को त्याग देते हैं, और जब वे आपको काल के समक्ष भी निडर देखते हैं तो वे तुरंत आध्यात्मिक प्रगति करने वाले भक्तों का मार्ग ग्रहण करते हैं। तो आप काल के समक्ष, जब वे आपको काल के समक्ष भी निडर देखते हैं, मतलब भगवान तो अभय हैं ही हैं, और कह रहे हैं मेरे जैसे मूर्ख जो अपने को जगत का स्वामी मान बैठता है, तुरंत ही अपने मिथ्या गर्व को त्याग देता है और तुरंत आध्यात्मिक प्रगति करने वाले भक्तों का मार्ग ग्रहण कर लेता है। इंद्र देख रहा था कि भगवान अपने ग्वाल बालों से, ब्रजवासियों से कितना प्रेम कर रहे हैं। तो कह रहा है कि मैं अपना मिथ्या गर्व त्यागना चाहता हूं और आध्यात्मिक प्रगति में लगे हुए जो भक्त हैं उनका मार्ग अपनाना चाहता हूं। इस तरह आप दुष्टों को शिक्षा देने के लिए अनेक दंड देते हैं। और प्रभुपाद तात्पर्य कह रहे हैं कि इतिहास में ऐसे अनेक उदाहरण हैं जहां भगवान अपने भक्तों का मिथ्या गर्व चूर करने के लिए ऐसी लीलाएं करते हैं। अपनी शासन शक्ति के मद में चूर एवं आपके दिव्य प्रभाव से अनजान मैंने आपका अपमान किया है।
हे प्रभु, आप मुझे क्षमा करें। मेरी बुद्धि मोहग्रस्त हो चुकी थी, किंतु अब मेरी चेतना को कभी इतनी अशुद्ध ना होने दे। तो इंद्र कह रहा है कि मैंने आपका अपमान किया है, आप मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी बुद्धि खराब हो गई थी और आगे से मेरी बुद्धि कभी खराब ना हो। ये भी बड़ी सुंदर प्रार्थना हमें करनी चाहिए कि पहले ही हमारी बुद्धि खराब हुई थी, इसलिए हम संसार में भटक रहे हैं, लेकिन अब किसी कारणवश भगवान की शरण में आए हैं तो अब हमारी आगे बुद्धि खराब ना हो। प्रभुपाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखती है, यद्यपि भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाकर ब्रजवासियों की रक्षा कर दी थी, किंतु इंद्र को भी दंडित नहीं किया था। इसलिए इंद्र सोच रहा था कि कहीं यमराज को बुलाकर मुझे नियमों का उल्लंघन करने वाले रूप में कोई दंड ना दिया जाए, इसलिए वो भयभीत होकर। तो यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इंद्र भयभीत होकर ये दलील देता हुआ क्षमा याचना कर रहा है कि एकमात्र कृष्ण कृपा से वह शुद्ध हो सकता है, क्योंकि वह इतना जिद्दी है कि केवल दंड से वह नहीं सुधर सकता। अभी डरा हुआ है। कई लोग ना डर के आते हैं भगवान के पास, कई लोग ऐसे ड्यूटी आते हैं out of fear, out of duty, पर असली में प्रेम वच नहीं है। इसलिए कह रहे कि भगवान आप ही अपनी कृपा से मेरे दुष्टता को दूर करो, मेरे को दंड से भी दूर नहीं होगा। और प्रभु जी अगले पैराग्राफ में लिख दिया फिर वो गलती करेगा इंद्र। इंद्र द्वारा दीनता के प्रदर्शन के बावजूद उसका हृदय पूरी तरह शुद्ध नहीं हुआ था। आगे चलकर इसी स्कंद में हम देखेंगे कि जब एक बार भगवान कृष्ण ने इंद्र के राज्य से एक पारिजात पुष्प लिया था, किसके लिए? सत्यभामा के लिए। तो इंद्र ने भगवान के विरुद्ध उग्र प्रतिक्रिया दिखलाई। अरे जिसको भगवान अभी रक्षा कर रहे हैं, हमेशा रक्षा करते आए हैं, अभी क्षमा कर रहे हैं, फिर इंद्र बिगड़ गया। अतएव हमें कृष्ण के राज्य में अपने शाश्वत धाम वापस जाने की आकांक्षा करनी चाहिए। हमें देवताओं के अपूर्ण जीवन में उलझना नहीं चाहिए। प्रभु हमें देवता बनने की इच्छा भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देवता में देखो ये प्रॉब्लम आ जाती है। भगवान ने कितनी बार क्षमा किया इंद्र को, लेकिन फिर बार बार गलती कर रहा है, फिर बार बार गलती कर रहा है। हम्म। कह रहे हैं प्रभु, आप इस जगत में उस सेनापतियों को विनष्ट करने के लिए अवतरित हुए हैं जो पृथ्वी का भार बढ़ जाते हैं। जैसे भगवान आए कौन से रूप में? हम्म। परशुराम जी के रूप में। जब सेनापति के रूप में आए, जब पृथ्वी का भार बढ़ जाता है, हे प्रभु, उसी के साथ साथ आप उन लोगों के कल्याण के लिए कर्म करते हैं जो श्रद्धापूर्वक आपके चरण कमलों की सेवा करते हैं। भवाया युष्मत चरण अनुवर्तिनम। तो इंद्र कह रहे हैं कि भगवान, आप मुझे पता है आप अपने भक्तों को आनंद देने के लिए, उनके कल्याण करने के लिए प्रकट हुए हैं, जो आपके चरण कमलों की सेवा करते हैं, और जो दुष्ट लोग हैं उनका नाश करने के लिए प्रकट होते हैं। सर्वव्यापी और सबके हृदय में निवास करने वाले हैं भगवान, आपको मेरा नमस्कार है। हे यदुकुल श्रेष्ठ कृष्ण, आपको मेरा नमस्कार है। इस तरह बार बार प्रणाम कर रहा है।
फिर वो बड़ा सुंदर श्लोक कहता है, स्वच्छंद उपाद देहाया। देखिए, भगवान की स्तुति अगर हम भगवान के रूप में कर रहे हैं तो अच्छी है, लेकिन जब भगवान की स्तुति भक्तों के साथ की जाती है तो भगवान बड़ी जल्दी प्रसन्न होते हैं। अब इंद्र क्या कर रहा है? अपने भक्तों की इच्छा के अनुसार दिव्य शरीर धारण करने वाले शुद्ध चेतना रूप सर्वस्व समस्त वस्तुओं के बीज और समस्त प्राणियों के आत्मा रूप आपको मैं नमस्कार करता हूँ। पहले वो भगवान की प्रार्थना करता कि आप विशुद्ध रूप में हो, सर्वज्ञ हो, सब कुछ जानते हो। भगवान अपने उस गुणगान से, उस स्तुति से इतना नहीं प्रसन्न होते जितना कि जब भक्तों के संबंधित उनकी स्तुति की जाती है। इसलिए भगवान के जितने नाम हैं हम्म, यशोदा नंदन रोहिणी नंदन हाँ गोपी जन वल्लभ ये सब भक्तों के संबंधित हैं, हाँ, नंदन नंदन। तो भगवान के ये नाम ज़्यादा प्रिय है भगवान को क्योंकि इसमें भक्तों के इच्छाओं के अनुसार भगवान उनकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आते हैं हम्म। फिर वो कहता है हे प्रभु जब मेरा यज्ञ भंग हो गया तो मैं मिथ्या अहंकार के कारण बहुत क्रोध हो गया था। प्रभुपाद जी कहते हैं हम, हमारा हाल भी इंद्र जैसा ही है। एक उदाहरण दे रहे थे, समझ लीजिए आपके घर में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, घर, ऑफिस, फैक्ट्री, ये सब कुछ, और आप हाँ भगवान सब कुछ ठीक है, भगवान की कृपा सब कुछ ठीक हो रहा है, और एक दिन आप चल कर आते हो और कहीं आपके पैर में एक छोटा सा कांटा लग जाता है, और फिर आप एकदम परेशान हो जाते हो और ब्लेम करने लगते हो। कभी कभी तो भगवान को कहते हैं अरे ये क्या कर दिया हमारे साथ। मतलब आप देखो कांटा कितनी जगह लेता है, पूरे शरीर में एक पॉइंट जितनी जगह लेता है। पूरे शरीर को भगवान ने ठीक रखा हुआ है, सब कुछ ठीक रखा हुआ है, उसके बारे में शायद भगवान को धन्यवाद ना करें, पर एक थोड़ा सा कांटा लग गया तो हम परेशान करते हैं सबको, और कई बार भगवान को ही ब्लेम करते हैं, दूसरे को ब्लेम करते हैं। तो इंद्र की पूजा कई जगह होती थी, ऐसा नहीं कि केवल नंद महाराज पूजा करते थे, जितने भी लोग कृषि में थे सब लोग इंद्र की पूजा करते थे। तो अगर एक व्यक्ति ने नहीं भी की तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला था इंद्र को, लेकिन इंद्र अहंकारी व्यक्ति था। यहाँ क्या रहा है, जब मेरा यज्ञ भंग हो गया, मतलब नंद महाराज ने जब यज्ञ नहीं किया तो मिथ्या अहंकार के कारण बहुत क्रोधित हो गया। तो ये देखिए अहंकारी व्यक्ति का लक्षण होता है, सब कुछ ठीक है, थोड़ा सा अगर उसको कष्ट मिल गया तो वो सहन नहीं कर पाता है। इस तरह मैंने घनघोर वर्षा और वायु के द्वारा आपके ग्वाल समुदाय को विनिष्ट कर देना चाहा है। हैं? हे प्रभु, मेरे मिथ्या अहंकार को चकनाचूर करके और मेरे प्रयास को पराजित करके आपने मुझ पर दया दिखाई है। हम्म? आप बड़े दयालु हो कि आपने मेरा अहंकार खत्म किया है। अब मैं परमेश्वर, गुरु और परमात्मा रूप आपकी शरण में आया हूं। तो इस तरह से बहुत सारे श्लोकों में और इंद्र क्या कर रहा है, उनसे प्रार्थना कर रहा है और रोने लगा वो जब इंद्र आया।
रोते हुए प्रणाम करते हुए प्रार्थना कर रहा है। वहाँ वर्णन करते हुए शुकदेव गोस्वामी की असली में इंद्र की एक हज़ार आँखें थी। पता है आपको? इंद्र की एक हज़ार आँखें थी और एक हज़ार आँखों से रो रहा था वो। ये भी कथा है किस प्रकार से एक बार जब गौतम ऋषि की पत्नी थी अहिल्या तो गौतम ऋषि की एब्सेंस में जब इंद्र अहिल्या के अहिल्या के संग इंद्रित करने की इच्छा से गया, वेश बदल कर और जब गौतम ऋषि ने उनको देख लिया तो उनको श्राप दिया। और उनको श्राप क्या दिया कि बड़ा खतरनाक श्राप दिया कि तुम्हारा स्त्री के प्रति भोग वृत्ति इतनी आसक्ति है तो तुम्हारे शरीर में सारी जगह स्त्री के चिन्ह बन जाए, योनि बन जाए। अब सारी योनि बन गई तो सारा बेचारा शर्म से लज्जित हो गया और वो गुफा में जाके बैठ गया। इंद्र सब जगह देखेंगे ये क्या स्त्री का निशान, योनि का निशान उसके पूरे शरीर पर है। अब सारे देवता बेचारे परेशान क्योंकि इंद्र की सेवा भी है रिस्पॉन्सिबल इंद्रों का राजा है, देवताओं का राजा है। और फिर सब गए ब्रह्मा जी के पास और फिर ब्रह्मा जी ने गौतम ऋषि से प्रार्थना किया। फिर इतनी देर में गौतम ऋषि का जो गुस्सा था वो भी ठंडा हो गया था। और उन्होंने फिर क्या किया, उन निशानों को आँखों में बदल दिया कि ठीक है तुम्हारे अभी निकलेगा तो नहीं और तुम्हारे को आँखें बदल दी। इसलिए सहस्त्र चक्षु, हम्म, इंद्र के सहस्त्र चक्षु हैं पूरे शरीर पर चक्षु ही चक्षु हैं। तो वो इतने सारे चक्षुओं से रो रहा था, भगवान को अर्पण कर रहा था। हम्म। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं इस प्रकार इंद्र द्वारा वंदित होकर, इंद्र ने जब वंदना किया तो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण थोड़ा मुस्कुराए और तब बादलों की गर्जना जैसे गंभीर वाणी में बोलते हैं वो। हम्म। क्या बोलते हैं? भगवान कहते हैं, हे इंद्र, मया मया ते अकरी मघवन, मघवन मतलब इंद्र, मैंने तो दयावश ही तुम्हारे निमित्त होने वाले यज्ञ को रोक दिया था। मैंने तो तुम्हें यज्ञ रोका, वो तुम्हारे ऊपर दया दिखाई है, अनुग्रह आया। तुम स्वर्ग राजा के अपने ऐश्वर्य से अत्यधिक उन्मत्त हो चुके थे और मैं चाहता था कि तुम सदैव मेरा स्मरण कर सको। उन्मत्त, प्रमत्त, पागल। तो स्वर्ग के राजा के अपने ऐश्वर्य से अत्यधिक उन्मत्त होना, इतना पागल हो गए थे कि भगवान को ही भूल गए। अरे जिस भगवान ने ऐश्वर्य दिया उसी भगवान को भूल गए तुम।
मतलब पागलपन की एक लिमिट है। लेकिन जैसे कि ऋषभ देव जी पाँचवें स्कंद में अपने पुत्रों को क्या कहते हैं? नूनम प्रमत्ते कुरते विकर्मा यद इंद्रिय प्रीति विदनोदे जब इंद्रिय तृप्ति की बात आती है तो आदमी सब कुछ भूल जाता है और बिल्कुल प्रमत्त हो जाता है, पागल हो जाता है, भूल जाता है सब कुछ। हम्म। तो भगवान कह रहे हैं, अरे तुम ऐश्वर्य की वजह से अंधा हो गए थे और अब उन्मत्त हो गए थे, पागल हो गए थे, तुम मेरे को भूल गए थे। हाँ। प्रभुपाद लिखते हैं कि पहले इंद्र ने मन की बात कही कि देखो अभी भगवान कह रहे हैं कि मैंने क्यों किया। है? इंद्र ने ग्यारहवें श्लोक में कहा था ना कि कृष्ण ही सर्वस्व हैं, अतः इंद्र के ही मानदंड के अनुसार कृष्ण को विस्मृत करना पागलपन है। जब भगवान हमें अपने परम अस्तित्व का स्मरण दिलाते होते हैं तो वे किसी सांसारिक राजनीतिक या स्वागतकर्ता की तरह प्रमादवश विज्ञापन नहीं करते। भगवान अपने असीम अस्तित्व में आत्मतुष्ट रहते हैं और बड़े स्नेहपूर्वक हमें अपने नित्य संगियों के पूर्ण पद पर वापस लाने का प्रयास करते हैं। भगवान इंद्र को ऐसा दंड नहीं देना चाहते थे जिससे कि वो अपनी पोस्ट छोड़कर चला जाए, क्योंकि इंद्र एक रिस्पॉन्सिबल डिवोटी है, उसके मन में अहंकार आ गया था, है? तो भगवान ने उसको अपनी पोजीशन से नहीं हटाया। भगवान कहता मैं कह रहे हैं ना, अपीचे सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाव। यदि कोई भगवान के भजन कर रहा है, भक्ति कर रहा है, तो चाहे कितना बड़ा दुराचारी भी है, साधु रेव सप्तम मंतव्य, है? तो जितने भी देवी देवता हैं वो सब भगवान से अपने आशीर्वाद, अपनी कृपा को ले रहे हैं। प्रभुपाद उदाहरण जैसे कौवा है, अगर वो मोर का पंख उठाकर अपने में और नाचने लगे कि मैं राजा हूं तो वो मूर्खता है। इसी प्रकार देवता हैं वो सब कुछ भगवान से ले रहे हैं और भगवान को लेकर भगवान से सब कुछ भगवान को भूल जाएंगे तो फिर ये मूर्खता है उनकी। हम्म। फिर भगवान क्या करते हैं, ऐसी स्थिति में क्या करते हैं, हमारी शक्तियों को ले लेते हैं वो। कृष्णा विड्रॉज हिज पावर्स. जब हम थोड़े घमंडी बन जाते हैं तो भगवान उन शक्तियों को छीन लेते हैं जिससे कि हमें विनम्र बन सके। तो हमें जितनी भी शक्तियां, जितनी भी सुविधाएं मिली हैं, उनको सबको भगवान कृष्ण की सेवा में लगाना चाहिए। भगवान कहते हैं आगे, अपनी शक्ति और ऐश्वर्य के नशे में उन्मत्त मनुष्य मुझे अपने हाथ में दंड का डंडा लिए हुए अपने निकट नहीं देख पाता है। देखिए, जब आदमी पागल होता है, प्रमत्त होता है, जब नशे में होता है, अहंकार में होता है, तो काल को नहीं देखता है। दंड का डंडा भगवान दिए खड़े हुए हैं काल के रूप में। यदि मैं उसका वास्तविक कल्याण चाहता हूं तो मैं उसे भौतिक सौभाग्य के पद से नीचे घसीट देता हूं। हम्म। भगवान कह रहे हैं मैं जिसका कल्याण करना चाहता हूं तो उसके से भौतिक सुविधाएं कई बार ले लेता हूं। प्रभुपाद लिखते हैं, कृष्ण हर एक का कल्याण की कामना करते हैं, किंतु जब वे यहां पर कहते हैं यस्य चे अच्छे अनुग्रहम मैं जिसका कल्याण करना चाहता हूँ तो ऐसा लगता है कि भगवान उनका उल्लेख कर रहे हैं जो अपने कर्मों और विचारों से आध्यात्मिक लाभ पाने की इच्छा व्यक्त कर चुके हैं। भगवान कृष्ण कहते हैं कि कृष्ण भावना में हर व्यक्ति सुखी रहे, किंतु जब वो देखते हैं कि कोई व्यक्ति आध्यात्मिक सुख चाहता है तो भगवान उस व्यक्ति के लिए विशेष रूप से कल्याण की कामना करते हैं। तो जो रुकावट है भक्ति में भगवान उसको दूर करते हैं। तो अगर कभी हमारे जीवन में कुछ छिन जाता है हमारे से, धन, संपत्ति, ऐश्वर्य, सम्मान, पद, तो हमें समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं उस, वो सब चीज़ें हमारे आध्यात्मिक जीवन में अवरोध बन रही थी, इसलिए भगवान ने उसको विड्रॉ किया है, जिससे कि हम दोबारा से भगवान के पूर्ण शरणागत रह सके। और फिर भगवान कहते हैं इंद्र को, ठीक है, अब तुम जा सकते हो, now you can go, मेरी आज्ञा का पालन करो। देखिए भगवान ने उसको ये नहीं कहा कि निकल जाओ, मतलब छोड़ दो पोस्ट, मेरी आज्ञा का पालन करो और स्वर्ग के राजपद पर बने रहो। तो तुम स्वर्ग के राजपद पर, असली में इंद्र एक पोस्ट है, जो क्वालिफाइड व्यक्ति होता है उसको इंद्र की पोस्ट दी जाती है। लेकिन ध्यान रखना, मिथ्य अभिमान से रहित होकर गंभीर बने रहना। तो गंभीर होना डिवोटी का लक्षण है। हम्म? गंभीर मतलब वो अभिमान में नहीं होता, बड़ा सीरियस, बड़ा विनम्र रहता है। अभिमान से रहित रहकर तुम अपनी सेवा सेवा दोबारा से कर सकते हो। हैं। तो अभी जाना थोड़ा था नहीं, क्योंकि अभी तो उनको डर लग रहा है इंद्र को कि मैंने प्रार्थना तो कर दी, भगवान ने बोल दिया ठीक है जाओ इंद्र के पद पर, लेकिन मेरे को दंड दिया नहीं है, और कहीं ऐसा ना वहां फिर असुर असुर को भेज के दंड मेरे को मिल जाए। तो फिर सुरभि की तरफ देखते हैं वो, और सुरभि जी आती हैं। तब अपनी संतान गौओं समेत माता सुरभि भगवान कृष्ण को प्रणाम करती हैं। उनसे ध्यान देने के लिए सादर प्रार्थना करते हुए उस भद्र नारी ने भगवान को, जो उसके समक्ष ग्वाल बाल के रूप में उपस्थित थे, संबोधित करना शुरू किया। तो स्वर्ग की गायें हैं सुरभि, तो वो अपनी संतानों समेत वहां पर आई हैं और वो प्रणाम कर रही हैं। तो हमने देखा था इसी प्रकार जब कालिया का दमन किया था भगवान ने, तो कालिया की पत्नियां आगे आई थी अपने अपने बच्चों को लेकर भगवान की दया को उजागर करने के लिए। तो इसी प्रकार से अब इंद्र के ऊपर जो भगवान का रोष था उसको खत्म करने के लिए सुरभि मैया आ रही है अपनी संतानों को लेकर। तो देखिए कालिया का दमन किया, कालिया को भगवान ने अपना आशीर्वाद दिया केवल उनकी पत्नी जो भक्त थी उनके कारण। इसी प्रकार इंद्र को भगवान क्षमा कर रहे हैं विशेष रूप से सुरभि देवी के कारण, क्योंकि सुरभि भगवान की भक्त हैं। तो बिना भगवान की भक्तों की कृपा के हम भगवान की कृपा को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। और सुरभि मैया के बड़ी सरल स्वभाव में गाय के रूप में है। तो simplicity is very important. Krishna is वेरी सिंपल प्रभु लिखते हैं, कृष्ण भगवान एक सरल ग्वाले हैं। उनको जीतने के लिए केवल सरल भक्ति चाहिए। लेकिन कपट करेंगे हम तो भगवान उल्टा डाल देते हैं। सुरभि आती है और क्या कहती है? स्तुति कहती सुरभि वाच। कृष्ण कृष्ण महायोगी। देखिए, जब भक्त हैं, वो भगवान की प्रार्थना कैसे करते हैं? कृष्ण कृष्ण महायोगी, जो ग्वाल बाल थे वो भी कृष्ण कृष्ण महाभागा, इस तरह प्रार्थना कर रहे थे ना। माता सुरभि बड़ी खुश थी कृष्ण को देखकर, इसलिए दोबारा रिपीट करिए, हे कृष्ण कृष्ण, योगियों में श्रेष्ठ महायोगी विश्व आत्मना विश्व संभवा, विश्व की आत्मा है आप, जैसे एक आत्मा से शरीर चलता है, वैसे ही परमात्मा से पूरा विश्व चल रहा है, विश्व आत्मना विश्व संभवा, विश्व आपकी वैसे सृष्टि हुई है। भवता लोकनाथेना, लोकों के नाथ हैं आप। सनाथ सनाथ मतलब हम अनाथ हैं अभी। तो सनाथ मतलब जब भगवान के संग जुड़ जाते हैं, उनके शरण में आते सनाथ वयम अच्युता। हे भगवान अच्युत, आपने अपने भक्तों को वचन दिया है कि अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। अच्युत, प्रभु लिखते हैं कि कृष्ण कृष्ण दोहराकर सुरभि मैया प्रसन्न थी। कृष्ण ने अपनी योग शक्ति से गोवर्धन पर्वत उठाया और वृंदावन की गौओं की रक्षा की थी, जबकि सुरभि के तथाकथित स्वामी इंद्र ने उन्हें मार डालने की कोशिश की थी। अब सुरभि की समझ में आया कि उसके असली स्वामी देवता नहीं है, अपितु स्वयं भगवान कृष्ण हैं। इसलिए वो कहती आप हमारे आराध्य देव हैं। अभी तक सुरभि इंद्र के सेवक के रूप में रह रही थी, स्वर्ग की गाय है ना, लेकिन अब जब देखा उन्होंने तो कह रही आप हमारे आराध्य हैं। देखिए इंद्र भी वहीं खड़े हैं, तो इंद्र को दुख दुख नहीं हुआ, वो समझ गए कि मेरी गलती है। तो अब जैसे जब बलि महाराज ने अपने गुरु के सामने गुरु को त्याग करके और भगवान कृष्ण की सेवा को स्वीकार किया, इसी प्रकार अभी सुरभि अपने स्वामी इंद्र को छोड़ करके और भगवान कृष्ण के बारे में कह रही है कि आप ही हमारे आराध्य देव हैं। त्वम न परमकम दैव, त्वम न इंद्रो जगतपते। अतएव हे जगतपति, गौओं, ब्राह्मणों, देवताओं, सारे संत पुरुषों के लाभ हेतु आप हमारे इंद्र बने। You are our real king. Indra मतलब राजा भी है ना, तो असली में ये इंद्र ठीक है, बट आप सभी के स्वामी हैं, जगतपति हैं, इसलिए आप हमारे इंद्र बने। प्रभुपाद लिखते हैं, भगवान ने अपनी असंख्य संतानों में से एक को इंद्र पद पर, इंद्र के राज, स्वर्ग के स्वामी के रूप में नियुक्त किया है, किंतु इंद्र ने अपने पद का दुरुपयोग किया। तो अब सुरभि परम सत्य भगवान कृष्ण से प्रार्थना कर रही है कि वे ही उसके स्वामी इंद्र बने। हमें बिना मिथ्या अभिमान से अपना कर्तव्य निभाना चाहिए। इस प्रकार हम ना तो दुविधा में पड़ेंगे, ना ही अनुपयोगी बनेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिथ्य अभिमान त्याग करके अपना कर्तव्य करो। आपको ये सेवा दी गई है, ठीक है, आप सेवा करो, बट अभिमान नहीं करोगे आप ही कि बहुत बड़ा काम कर रहे हो। अरे तो भगवान की कृपा है कि भगवान ने हमें ये सेवा करने को दी है। इंद्र को सोचना चाहिए था कि हज़ारों लोगों में से भगवान ने एक व्यक्ति को चुनकर उसका स्वर्ग का राजा बनाया है। तो अभिमान से दूर होकर भगवान की सेवा करेंगे तो प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि हम दुविधा में नहीं पड़ेंगे। Always try to remain as a humble servant. कई बार लोग सोच रहे हैं अगर आप हम्बल बने रहेंगे तो लोग तुम्हारा कचूमर बना के निकल जाएँगे, लोग हमारा दुरुपयोग करेंगे। बट असली में ह्यूमिलिटी एकमात्र ऐसी चीज़ है जो कि भगवान को आकर्षित करती है। हो सकता है शुरू शुरू में लगेगा कि लोग आपको दबा रहे हैं, दुरुपयोग कर रहे हैं, बट कृष्ण समय आने पर ठीक व्यक्ति गर्दन पकड़ के उसको ठीक कर देते हैं और जो व्यक्ति विनम्र है उसको उठाते हैं। जैसे देखिए ना, गिरिराज जी भगवान के चरणों का स्पर्श प्राप्त कर रहे हैं, बड़ी विनम्र सेवा कर रहे हैं, फिर भगवान उन्हें अपने ऊपर भी उठाए रखा। हम्म। ब्रह्मा जी के आदेश अनुसार कृष्ण सोचेंगे भैया मेरी पूजा क्यों कर रहे हो आप, मुझे क्यों इतना बना रहे हो, किसने बोला आपको? तो सुरभि कह रही है ब्रह्मा जी के आदेशों के अनुसार हम इंद्र के रूप में आपका राज्य अभिषेक करेंगे। हे विश्वात्मा, आप पृथ्वी का भार उतारने के लिए इस संसार में अवतरित हुए हैं। हम्म? सुरभि अपनी शक्ति के लिए भगवान का अभिषेक करना चाहती थी, शुद्धि के लिए, सॉरी, सुरभि अपनी शुद्धि के लिए भगवान का अभिषेक करना चाहती थी। अरे शुद्धि मतलब कि मैंने इंद्र के अधीन काम करी थी इसलिए मैं अशुद्ध हो गई हूं, क्योंकि उसने आपके प्रति अपराध किया है, तो अपनी शुद्धि के लिए हम क्या कर रहे हैं, भगवान का अभिषेक करने आते हैं। और बड़ी ईमानदारी के साथ अपना प्रस्ताव भगवान कृष्ण के समक्ष रख रही है। जैसे दूध दही वगैरह से अभिषेक होता है ना भगवान का, तो उसके बाद वो शुद्ध बन जाता है, चरणामृत बन जाता है। तो शुकदेव गोस्वामी कह रहे हैं कि सुर भी कहती है कि आप हमारे असली राजा हो, हम आपकी सेवा करेंगे। और सारे बड़े बड़े जितने भी देवता उनमें से कृष्ण को वो चुनते हैं कि आपको हम राजा बनाएँगे। भगवान कृष्ण के से इस तरह याचना करने के बाद माता सुरभि ने अपने दूध से उनका अभिषेक किया। देखिए, मतलब ऑफकोर्स बालक के रूप में है कृष्ण, सिर्फ सात साल के हैं, तो सुरभि गाय में तो अनलिमिटेड दूध है। सुरभि ने अपने दूध से उनका अभिषेक किया और उनका स्नान कराया। सुरभि कुंड है ना, अब गिरिराज जी की परिक्रमा करेंगे तो सुरभि कुंड है जहां सुरभि मैया ने अपने दूध से भगवान का स्नान कराया। अभी इंद्र थोड़ा संकोच कर रहा है कि सुरभि मैया तो क्षमा याचना भी कर ली और अपने आप को समर्पण भी कर दी और भगवान को राज अभिषेक भी कर दिया और भगवान को अभिषेक भी करा दिया, मैं अपनी गलती कैसे स्वीकार करूं? डर लग रहा है उसको भगवान के पास आने जाने से। लेकिन उसकी माँ जो है, कौन है? अदिति, यहाँ लिख रहे हैं अदिति और देवताओं की अन्य माताओं से आदेश पाकर इंद्र ने भी अपने हाथी अपने हाथी ऐरावत की सूंड से आकाश गंगा के जल से, आकाश गंगा के जल से, स्वर्ग की गंगा जो है, भगवान का जल अभिषेक किया। इस तरह देवताओं और ऋषियों की संगति में इंद्र ने दर्शह वंश भगवान कृष्ण का राजाभिषेक किया और उनका नाम गोविंद रखा। तो ये गोविंद नाम है, ये इंद्र, ये जो गोवर्धन लीला के बाद इंद्र ने दिया है। और गोविंद नाम बड़ा विशेष है, गायों को आनंद देने वाले हैं गोविंद। और गो का एक अर्थ होता है इंद्रियां भी होता है, तो इंद्रियों को भी आनंद देने वाले हैं। विशेष रूप से भगवान का ये नाम बड़ा महत्वपूर्ण नाम है हम सब लोगों के लिए। आप देखिए ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी इस नाम का उच्चारण कर रहे हैं बार बार, ईश्वर परमा कृष्ण सचा सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंद सर्व कारण कारणम। और फिर हर श्लोक के बाद गोविंद मादि पुरुषम तम हम भजामि, गोविंद मादि पुरुषम तम हम भजामि। क्यों? क्योंकि जब ब्रह्मा जी ब्रह्म संहिता में भगवान के सुंदर धाम का वर्णन कर रहे हैं, सुंदर रूप का वर्णन कर रहे हैं, सुंदर लीलाओं का वर्णन कर रहे हैं, तो जानते हैं कि अभी हमारी इंद्रियां कुंठित हैं। हम सुंदर चीजों को देखते हैं, सुंदर चीजों को सुनते हैं, क्यों? हमारी इंद्रियों को आनंद मिले। तो ब्रह्मा जी बताना चाहते कि असली में इंद्रियों को आनंद देने वाले कृष्ण हैं। तो यहां पर इंद्र गोविंद नाम रख रहा है भगवान का कि अब गायों को आनंद देने वाले हैं और इंद्रियों को आनंद देने वाले हैं। तो इंद्र ने भगवान का अभिषेक किया और वो क्या बन गया जगह, इसलिए उसका नाम क्या है गोविंद कुंड। ये राज्य की परिक्रमा में सबसे महत्वपूर्ण स्थान है गोविंद कुंड। इंद्र ने यहां पर अपना क्षमा याचना किया, ऐरावत हाथी से आकाश गंगा से उनका स्नान कराया और भगवान का नाम गोविंद रखा। हम्म। इंद्र को पता चल गया था कि कृष्ण नामक ये सुंदर सा लड़का वास्तव में भगवान है। हम्म। और फिर वहां पर नारद, विद्याधर, सिद्ध, चारण, गंधर्वगण, जगत को शुद्ध करने वाले भगवान हरि के यश का गुणगान करने के लिए सब लोग आ गए। और देवताओं की पत्नियां हर्ष से भरकर भगवान के सम्मान में नाचने लगी। हम्म। सर्व प्रमुख देवताओं ने भगवान की प्रशंसा की, उन पर चारों ओर से फूलों की अद्भुत वर्षा की। इससे तीनों लोगों को परम संतोष का अनुभव हुआ और गौओं ने अपनी दूध से पृथ्वी की सतह भाग को सिक्त कर दिया। हम्म। तो सारे देवी देवता आए, भगवान की पूजा किया गया, प्रशंसा किया गया, है, उनको राजाभिषेक किया गया उनका।
नदियाँ अनेक स्वादिष्ट द्रव्यों से हूत होकर बहने लगी। वृक्षों ने मधु निकाल लिया। खाद्य पौधे बिना जोते ही परिपक्व हो उठे। पर्वतों ने अपने गर्भ में छिपी मणियों को निकाला। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, परीक्षित महाराज, भगवान कृष्ण को अभिषेक कराने के बाद सभी जीवित प्राणी यहाँ तक कि जो स्वभाव के क्रूर थे, वो भी शत्रु रहित बन गए। सबने क्या किया? अपनी सुंदर सुंदर वस्तु को कृष्ण को अर्पण किया। हम्म। और फिर क्या हुआ? गौ और ग्वाल जाति के स्वामी भगवान गोविंद की अभिषेक कराने के बाद इंद्र ने भगवान से अनुमति ली। अब याद रखिए, ये जो सीन चल रहा है, इस समय भी कोई भी वृंदावन का व्यक्ति नहीं है, क्योंकि भगवान का ईश्वर लीला का सीन चल रहा है ना अभी। लेकिन पछड़े लोग और ग्वाल बाल लोग ज़्यादा देर तो कृष्ण का विरह सहते नहीं थे। तो जब उन्होंने देखा कृष्ण मिल नहीं रहे हैं तो घूमते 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 वो इधर आ गए। और दूर से बछड़ों ने देखा, अरे ये क्या हो रहा है? एक सोने के मुकुट पहने वाला व्यक्ति कृष्ण को प्रणाम कर रहा है। एक चार मुख वाला व्यक्ति भगवान के आगे हाथ जोड़ा खड़ा है और उनको एक राज सिंहासन बिठाया गया है। एक हाथी से उनका अभिषेक हो रहा है, एक गाय से उनका अभिषेक हो रहा है। ये देखकर बड़े आश्चर्य हो गए बच्चे, ग्वाल बाल। ग्वाल बाल आश्चर्यचकित हो गए और सब दौड़ दौड़े वहाँ पर आए। अरे ये ये क्या मुकुट क्या लगा लिया तूने? ये चामर कहाँ से आया? ये शंख कहाँ से आया? ये आभूषण कहाँ से आए? और सब इतनी देर में ये तो निकल गए थे, इंद्र और सब निकल रहे थे, देवता रह गए थे, इंद्र वगैरह निकल गए थे। तो सबने कृष्ण से पूछा, कृष्ण कृष्ण ये क्या है? तो कृष्ण कोशिश कर रहे थे ना बताया जाए इनको, लेकिन जब क्योंकि साख्य रस बना रहे जिससे कि इनके अंदर कोई आदर भाव या सम्मान का भाव ना आ जाए, है? तब देवताओं ने जब देखा कि कृष्ण दोबारा से अपने ग्वाल बालों के संग खेल रहे हैं, लीलाएँ कर रहे हैं, तो देवता लोग बड़े आश्चर्यचकित हो गए। और फिर उन्होंने ये जो गो ग्वाल बाल थे, इनके भाग्य की सराहना की, कितनी महान है कि ये स्वयं परम भगवान गोविंद के संग ये ग्वाल बाल बच्चों की तरह आनंद ले रहे हैं। और फिर इन बच्चों ने आकर नंद महाराज, यशोदा मैया और सारे गोपों को उठाया, अरे अरे नंद महाराज, पता है आपको हमने क्या देखा आज? क्या देखा, क्या देखा? आज हमने देखा कि जब हम गाय को चलाते हुए, बछड़ों को चलाते हुए जा रहे थे, तो एकदम से कृष्ण के पास बड़े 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 सुंदर लोग आए, देवता लोग आए, उनको प्रणाम कर रहे थे, उनकी पूजा कर रहे थे। देखो हम वहीं से ये चामर चुमर लेकर आए हैं, उनको सोने का मुकुट पहनाया, उनका राज अभिषेक किया, उनको स्नान करा रहे थे।
नंद महाराज ये क्या हो रहा है? और तभी ऊपर से आकाशवाणी के रूप में आवाज़ आया, देवताओं का आवाज़ आया कि जिस तरह से हमने कृष्ण को अभिषेक किया है, आप लोग भी सब कृष्ण को वृंदावन के राजकुमार के रूप में, हैं, इसका आदर सम्मान कीजिए, हैं। और तब सारे ब्रजवासी बड़े प्रसन्न होते हैं और फिर उन वो आके उनको भी बड़ा सुंदर गुणगान करते हैं, उनको एक राजकुमार की तरह सुशोभित करते हैं। तो हम देखते हैं यहाँ पर एक तो इस लीला में कि इंद्र की जो अपॉलोजी है, मतलब जो उसने माफी मांग रहा है, भय के कारण मांग रहा है कि उसको कहीं दंड ना मिल जाए बाद में। हाँ, देखिए हम परीक्षित महाराज के उदाहरण देते हैं। तो परीक्षित महाराज ने वो सांप डाल दिया था ऋषि के गले में, तो उनको बड़ा पश्चाताप हुआ। और जब वापस आए और जब उनको पता चला कि ऋषि के पुत्र ने दंड दिया उनको कि सात दिन में मृत्यु हो जाएगी, तो एक तरह से बड़े खुश हुए कि मैंने जो गलती की है उसका दंड मुझे मिलना ही चाहिए। क्योंकि दंड मिलने से क्या होता है कि जब गलती करते हैं, एक तो हम उससे शुद्ध हो जाते हैं और दोबारा गलती करने का चांस कम बना रहता है। अगर हमें दंड नहीं मिलेगा तो हम गलती कर सकते हैं दोबारा से। तो यहाँ पर प्रभुपाद लिखते हैं हम्म, कि जब उधर जब इंद्र गया था ना, तो उसने बोला था सुरभि को, तो अभी जब चले गए दोबारा इंद्र और सुरभि वापस गए, बड़ी सुंदर लीला है भी, खत्म करने से पहले बताएंगे। इंद्र और सुरभि वापस चले गए और इंद्र फिर सुरभि के पास जाता है और कहता है, देखो माया कितनी बलवान है, मैं कैसे हैं, अपनी सेवा कर रहा था और मैं अपने आप को मालिक समझने लगा, भोक्ता समझने लगा। और फिर उन्होंने बोला कि अभी तक मुझे दंड नहीं मिला है। सुरभि सुरभि मैया, मैंने सुना कि कलयुग में भगवान कृष्ण फिर से प्रकट होने वाले हैं और कलयुग में तो बहुत सारे दोष होंगे, तो आप मुझे कोई तरीके बताओ कि मैं दोबारा से कोई ऐसा अपराध ना कर दूं भगवान कृष्ण के प्रति। और तब सुरभि क्या कहती है कि हाँ, कृष्ण कलयुग में नवदीप में गौरांग महाप्रभु के रूप में प्रकट होंगे और वहां प्रकट होकर वो क्या है, महावदन न्याय के रूप में कृष्ण प्रेम प्रदान करेंगे सबको। जो गोलोक वृंदावन का प्रेम धर जो भी गोपियों को दे रहे हैं, ग्वाल वालों को दे रहे हैं, वही प्रेम वो सब भक्तों को प्रदान करेंगे। तो इसलिए क्या करते हैं, हम दोनों चलते हैं मायापुर, नवदीप चलते हैं और वहां पर बैठकर भगवान का नाम लेंगे और भगवान का प्रार्थना करेंगे। दोनों जने आते हैं नवदीप में। हम्म।
और वहाँ पर एक बहुत बड़ा वट वृक्ष है, उसके नीचे वो बैठकर भगवान का नाम कीर्तन करते हैं। दोनों कौन? सुरभि और इंद्र। और भगवान का स्मरण कर लगते हैं। भगवान उनकी सेवा से, भक्ति से प्रसन्न होकर स्वयं महाप्रभु के रूप में आते हैं। अभी महाप्रभु का प्राकट्य समय नहीं हुआ है, ये तो द्वापर युग की बात चल रही है। और वहाँ पर आते हैं, बड़ा सुंदर रूप है भगवान का, गोल्डन कलर है, लंबे लंबे हाथ हैं, लंबे बाल हैं, और इस रूप को देखकर प्रणाम करते हैं सुरभि और इंद्र भी, और बड़े प्रसन्न होते हैं। और तब महाप्रभु आके कहते हैं कि कुछ समय बाद जब मैं नवद्वीप में आऊँगा ना, तो इंद्र तुम मेरे एक पार्षद के रूप में कार्य करोगे और मेरी सेवा करोगे और मेरे नाम संकीर्तन में सहयोग दोगे, ठीक है। इसलिए तब तक तुम क्या करो, कीर्तन करते रहो। और फिर वो चले जाते हैं अपने धाम में। लेकिन सुरभि गाय जाती नहीं है, वो वहीं रहती है। इसलिए जो ये दूसरा वाला द्वीप है जहाँ पर ये सुरभि कुंज है, इसका नाम क्या पड़ा, गोद्रुम द्वीप। नौ द्वीप है ना, गो मतलब गाय, द्रुम मतलब पेड़ को बोलते हैं। वो वट वृक्ष जिसके नीचे बैठकर सुरभि गाय तपस्या कर रही थी और जहाँ पर भगवान कृष्ण ने आके उनको दर्शन दिया, वो गोद्रुम द्वीप है। तो आज भी ये इंद्र और सुरभि से कनेक्टेड जो कथा है वो मायापुर में जहाँ भक्तिविनोद ठाकुर जी का भजन कुटीर है, और वही वो जगह है जहाँ पर नित्यानंद प्रभु ने आकर नाम हट कार्यक्रम शुरू किया, हम्म, कृष्ण नाम का प्रचार करने के लिए। तो इस कथा से हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझनी चाहिए। हमने बताया था कि जो ये अहंकार है वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, और जब हम अपनी गलती को समझ जाते हैं तो हमें उसको स्वीकार करना चाहिए। और जो अपॉलोजी है, जो माफ़ी मांगना है, वो केवल एक फॉर्मेलिटी नहीं है या केवल एक रिचुअल नहीं है कि ठीक है मैंने सॉरी कह दिया किसी को, चलो मेरा पंगा नहीं। हृदय से हमारे को क्षमा याचना मांगनी चाहिए। हमारे हृदय में भावना होनी चाहिए कि मैंने बहुत बड़ी गलती की है गुरु के प्रति, साधु के प्रति, मेरे को इससे क्षमा किया जाए, है ना। जेन्युइनली कि दूसरे के मन की क्या भावना है उसको दूर करने के लिए, नहीं कि बस हमने फॉर्मली सॉरी प्लीज माफ कर दो मुझे, नहीं। हम्म। भगवान हमारी गलतियों को माफ करते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन भगवान चाहते क्या है? भगवान केवल ये नहीं चाहते कि गलती को माफ कर दिया जाए, भगवान ये चाहते हैं कि हम उन गलतियों को दोबारा से ना दोहराएं। इसलिए हमें भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि हम दोबारा से वो गलती ना दोहराएं। इंद्र देखिए यहाँ पर पनिशमेंट से बचना चाहता था, इसलिए वो क्षमा मांग रहे हैं, लेकिन क्षमा अगर हम हृदय से मांगेंगे कि दोबारा से हमारे अंदर ये कष्ट ना आए, ये रोग ना आए, हैं, तो फिर हम समझ सकते हैं। तो हमें यहाँ सीखना है कि हम दोबारा इंद्र, इंद्र की जो लीला है उसे हमें सीखना चाहिए कि हमें भगवान से अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगनी चाहिए और यही प्रार्थना करना चाहिए कि हमारे अंदर दोबारा ऐसा दुरुपयोग ना आए। हम्म। कभी भी अपनी गलतियों को भूलना नहीं चाहिए। एक बात और भी है, एक तो गलतियों की क्षमा मांग लेनी चाहिए, और दूसरा हम अपनी, अपने द्वारा की गई गलतियों को भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि जब जब कभी हमें कोई मान मिलेगा, सम्मान मिलेगा, पोजीशन मिलेगी, तो हमें याद रखना चाहिए कि ठीक है मुझे आज ये मान सम्मान मिल रहा है, पर मैंने बहुत गलतियां भी की हैं। तो उससे क्या हमारे अंदर विनम्रता बनी रहेगी और फिर हम उदंड नहीं बनेंगे। अपनी गलतियों को स्मरण रखना भक्त के लिए बड़ा अनिवार्य है, क्योंकि फिर उससे वो विनम्र बना रहेगा। तो जो कन्फेशन है कन्फेशन मतलब गलती स्वीकार करना, वो एक प्रोफेशन ही होना चाहिए कि हम गलती करेंगे फिर माफ़ी मांगेंगे, गलती करेंगे फिर माफ़ी मांगेंगे। नहीं, इस तरह होना चाहिए। हमें गलती करने के बाद उसको एहसास करना चाहिए और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि दोबारा मुझसे गलती ना हो और हमेशा उस गलती का स्मरण रखना चाहिए जिससे कि हम विनम्र बने रहें। तो इसके बाद एक छोटी सी लीला और है, हम पाँच मिनट पढ़ते हैं कि इस तरह से भगवान की पूजा करके तो ये क्या हुआ, एक दिन एकादशी आया, सब लोग घर चले गए, इंद्र भी चला गया अपने घर। तो एक दिन एकादशी के दिन क्या हुआ, नंद माने तो व्रत रखा था और फिर द्वादशी के दिन वो सुबेरे सुबेरे यमुना जी में स्नान करने के लिए चले गए। अभी चूँकि नंद महाराज ने इस बात की अवहेलना करके कि अशुभ समय था, रात्रि के अंधकार में जल में प्रवेश किया था, रिचुअल वाइज ये था कि सुबह सुबह नहीं जाना चाहिए तो क्या किया, वरुण के एक आसुरी सेवक ने उन्हें पकड़कर अपने स्वामी के पास ले आया। एक दिन की बात है ये, पानी के जल के देवता वरुण हैं। तो सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग में भी ढाई तीन बजे चले गए होंगे नंद महाराज, क्योंकि उन्होंने एकादशी का व्रत का पालन करना था। देखिए पहले एकादशी का व्रत करते थे लोग निर्जला, तो सुबह सुबह उन्होंने जाना था द्वादशी के दिन पूजा पाठ करके और व्रत खोलना था। तो असली में नंद महाराज तो भगवान के महान भक्त है, कोई गलती नहीं की थी उन्होंने, लेकिन ये जो वरुण का आसुरी सेवक था वो सोच करके गलती करके और पकड़ के ले आया उनको। प्रॉपर लिखते हैं, ये मूर्ख नौकर कृष्ण या नंद महाराज या भगवत भक्ति के विषय में कुछ भी नहीं जानता था। वरुण के जिस सेवक ने नंद महाराज को पकड़ा था उसे असुर कहा गया है, क्योंकि वे सेवक इस बात से अनजान था कि नंद महाराज परम सत्य के लीला के रूप के पिता हैं, मतलब भगवान के पिता के रूप में हैं। और दूसरा, नंद महाराज शास्त्रों के आदेशों का पालन करना चाह रहे थे, शास्त्रों के विरुद्ध नहीं काम किया था। अतः वरुण के सेवक को इस बात के लिए उन्हें नहीं पकड़ना चाहिए था कि अशुभ वेला में यमुना में स्नान कर रहे हैं। तो कर्म कांड नियमों के अनुसार से कुछ नियम हो सकते हैं, पर भगवान की सेवा करने के लिए अगर हम कुछ करते हैं तो गलत नहीं है। तो इसलिए वो आगे कहेंगे, जाके वरुण कहेंगे कि अजानता माम केन मूढ़ा, मेरे अज्ञानी नौकर ने कर दिया, गलती मांगनी है। तो यहाँ पर प्रभुपाद लिखते हैं कि इससे समझना चाहिए कि भगवान कृष्ण असली में वरुण को अपना दर्शन देना चाहते थे और साथ ही अन्य उपदेश कार्य करना चाहते थे। हम्म। तो शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, नंद महाराज को ना देखकर सारे ग्वाले चिल्ला उठे, अरे कहाँ गए, कहाँ गए नंद महाराज, हे कृष्ण, हे बलराम। भगवान कृष्ण ने उनकी चीखें सुनी और समझ गए कि मेरे पिता वरुण द्वारा बंदी बना लिए गए हैं। अतः अपने भक्तों को निडर बनाने वाले सर्वशक्तिशाली भगवान वरुण देव के दरबार में पहुंचे।
अब वरुण जी तो भगवान के भक्त जानते थे, जैसे ही उन्होंने देखा, ये देख कर कि भगवान ऋषिकेश स्वयं भगवान आए हैं, वरुण देव ने धूमधाम से उनकी पूजा की। अरे लॉटरी लग गई उनकी तो। कहाँ पानी के नीचे रह रहे थे, लेकिन भगवान का दर्शन नहीं कर पा रहे थे। ड्यूटी थी उनकी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। तो स्वयं भगवान अपना दर्शन देने के लिए आए हैं। वे भगवान को देखकर अत्यंत प्रमुदित थे और वे बोलने लगे, आज मेरे शरीर ने अपना कार्य पूरा कर लिया है। हे प्रभु, निसंदेह अब मुझे अपने जीवन लक्ष्य प्राप्त हो चुका है। बड़े देखिए महत्वपूर्ण बात करें कि जीवन का लक्ष्य क्या है? कृष्ण की भक्ति को प्राप्त करना, कृष्ण का दर्शन प्राप्त करना। तो कह रहे मैं अनेक सालों से यहाँ पढ़ा हूँ, लेकिन आज मुझे अपने जीवन का लक्ष्य प्राप्त हो गया है। भगवान, जो लोग आपके चरण कमलों को स्वीकार करते हैं, वे भौतिक संसार के मार्ग को पार कर सकते हैं। हे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, नमस्तुभ्यम भगवते ब्रह्मण परमात्मने। परम परमात्मा, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। आपके भीतर इस सृष्टि को अपने अनुरूप बनाने वाली माया शक्ति का लेश मात्र भी नहीं है। इस तरह से कह रहे हैं, अजानता मामकेन, ये जो मेरा लड़का है ना, सेवक, ये गलती से ले आया। देखो, यहाँ पर बैठे हुए आपके पिता मेरे एक मूर्ख अज्ञानी नौकर द्वारा मेरे पास लगे गए हैं, जो अपने कर्तव्य को नहीं समझता था। कृपा करके हमें क्षमा कर दे। प्रभुपाद लिख रहे हैं कि एक तरह से नंद महाराज का सूर्य उदय के पूर्व जल में प्रवेश करना उचित था। जीव गोस्वामी कहते हैं, विशेषतः छोटी होने के कारण एकादशी केवल 18 घंटे की थी उस दिन, अतः सूर्योदय के पूर्व ही द्वादशी के छह घंटे बीत चुके थे, जिसमें उपवास तोड़ना था। देखिए तो बारीकियाँ नहीं पता थी उसको। चूँकि सूर्योदय होने पर व्रत भंग का सही समय बीत चुका होता, इसलिए नंद महाराज ने अन्यथा अशुभ समय में जल में प्रवेश करने का निश्चय किया। देखिए, जैसे अमरीश महाराज की कथा भी उन्होंने सुना था कि मुहूर्त निकल रहा था, इसलिए उन्होंने दुर्वासा मुनि के आने से पहले थोड़ा जल ले लिया। तो दुर्वासा मुनि सोच रहे हैं उन्होंने बहुत बड़ा अपराध कर दिया। अरे एकादशी भगवान की प्रिय है तो एकादशी का पालन करना ज़रूरी है भक्तों के लिए। तो इसलिए नंद महाराज एकादशी का पालन कर रहे थे और अर्ली मॉर्निंग की द्वादशी का समय निकल रहा था, इसलिए वो गए थे। कहते, हे कृष्ण, हे सर्वदृष्टा, आप मुझ पे अपनी कृपा प्रदान करें। हे गोविंद, आप अपने पिता के प्रति अत्यधिक स्नेहवान हैं, आप उन्हें घर लेकर जाएँ। आपका दर्शन हो गया, ये बहाना अच्छा मिल गया वगैरह। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, इस तरह वरुण देव से प्रसन्न होकर पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण अपने पिता को लेकर घर लौट आए और जहाँ उनके संबंधी उनको देखकर आश्चर्यचकित थे। अब पहली बार नंद महाराज ने अपनी आँखों से देखा था कि देवता लोग भगवान की पूजा कर रहे हैं। हर बार आगे पीछे हो जाता था काम। नंद महाराज समुद्र लोक के शासक वरुण के महान ऐश्वर्य को पहली बार देखकर और ये देखकर कि वरुण और उनके सेवकों ने किस तरह कृष्ण का आदर किया, आश्चर्यचकित थे। उन्होंने सब ग्वाल बालों आके बोला और तब समझ गए कृष्ण अवश्य ही भगवान हैं।
और तब सबके मन में एक इच्छा हुई। अब वो लगने लगा होगा कि भगवान है। तो क्या भगवान हम सबको अपना दिव्य धाम भी दिखाएँगे? दर्शन कराएँगे क्या? और भगवान तो समदर्शी हैं, वो सब समझ गए कि ग्वाल वाले क्या सोच रहे हैं मन में। और उनकी इच्छा को पूरा करने के लिए भगवान ने सोचा, निश्चय ही इस जगत में लोग ऊँचे और नीचे गंतव्यों के बीच में भटक रहे हैं। कोई स्वर्ग जाना चाहता है, कोई लोक में जाना चाहता है। तो भगवान कहते हैं, मैं अपना धाम दिखाऊँगा तो फिर लोग मेरे धाम के प्रति आकर्षित होंगे। तो लोग भटक रहे हैं जिन्हें वे अपनी इच्छाओं के अनुसार और पूरी जानकारी के बिना किए गए कर्मों के माध्यम से प्राप्त करते हैं। तो भगवान कह रहे हैं ना, जो पुण्य करता है वो स्वर्ग लोक में आता है, जो पाप करता है वो नरक में जाता है। इससे लोग अपने असली गंतव्य को नहीं जान पाते। हम संशय में पढ़ रहे हैं और फिर परिस्थिति को जानकर भगवान ने क्या किया? ग्वाल बालों को अपना धाम दिखलाया। गोलोक धाम, वैकुंठ धाम, जो भौतिक अंधकार से परे है। भगवान कृष्ण ने अनश्वर आध्यात्मिक तेज प्रकट किया, जो असीम तेज और नित्य था। और भगवान कहाँ ले गए उनको दिखाने के लिए? ब्रह्म हद में ले गए। हम्म। जगह है। उनसे जल के भीतर डुबकी लगवाई और फिर ऊपर निकाल लिया। इसी महत्वपूर्ण स्थान से अक्रूर ने भी वैकुंठ को देखा था जब अगले आएगा। वहीं इन ग्वाल वालों ने भी परम सत्य के लोक को भी देखा। जब नंद महाराज और अन्य ग्वाल वालों ने वह दिव्य धाम देखा तो उन्हें परम सुख की अनुभूति हुई। वे स्वयं कृष्ण को साक्षात वेदों से घिरे एवं उनके द्वारा स्तुति किए जाते देखकर विशेष रूप से चकित थे। तो भगवान ने अपने भक्तों की इच्छाओं को पूरा किया और अपने दिव्य धाम का भी दर्शन कराया। तो ये है भगवान की सुंदर लीलाएँ। हमने छठे अध्याय से पढ़ना शुरू किया था, अट्ठाईसवां अध्याय तक हमने पढ़ा और देखा हमने कि भगवान ने कितने असुरों को वध करके हमारे अनर्थों को वध करने का सरल विधि बताया है। पूतना, शकटासुर, तृणावर्त, यमलार्जुन के वृक्ष, बकासुर, अघासुर, प्रलंबासुर, धेनुकासुर, हैं, जंगल की दो बार अग्नियों को पिया, ये सब अनेक प्रकार के अनर्थों को रिप्रेजेंट करता है। तो इन लीलाओं को पढ़कर हमें स्मरण करना है कि किस प्रकार से यदि हम कृष्ण का नाम लेंगे विनम्र भाव से और कृष्ण से प्रार्थना करेंगे और इन लीलाओं का स्मरण करेंगे तो हमारे अंदर भी जो अनर्थ हैं वो दूर होंगे। जब तक अनर्थ निवृत्ति नहीं होगी ना, तब तक कृष्ण नाम में, कृष्ण भक्ति में हमारी रुचि उत्पन्न नहीं होगी। श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, अनर्थ निवृत्ति बहुत आवश्यक है। तो कृष्ण लीला को पढ़ने का एक उद्देश्य है ये जानना कि कृष्ण अपने भक्तों से कितना प्रेम करते हैं, अपने भक्तों को वास्तविक आनंद देने आते हैं। तो इसलिए अगर हमें आनंद लेने का इच्छा है तो हम कृष्ण के संग आनंद लें। और दूसरी तरफ़ कि भगवान कितने दयालु हैं, जैसे इंद्र को उन्होंने क्षमा किया, ब्रह्मा जी को क्षमा किया, तो भक्तों को भगवान क्षमा करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि ब्रह्मा जी और इंद्र की बात को सुनकर हम गलतियाँ ही करते रहें। हमें भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि हमारी कमियों को दूर कीजिए, हमें भगवान की अपनी सेवा में लगाइए। तो ये भगवान की जो लीलाएँ हैं, वृंदावन की बड़ी मोहक है। तो आज हम वृंदावन की लीलाओं की श्रृंखला को यहाँ थोड़ा विश्राम देंगे। पिछले पंद्रह बीस दिन से हम सुन रहे हैं और कुछ दिन के बाद हम फिर कुछ और कार्यक्रम शुरू करेंगे। बट हमारी आपसे प्रार्थना है कि जो हमने लीलाएँ पढ़ी हैं, उनको नियमित रूप से पढ़ें, खासकर से जिन जिन असुरों के अनर्थों को प्रदर्शित करते हैं, उन अनर्थों को अपने हृदय से दूर करने के लिए भगवान कृष्ण से प्रार्थना करें, बलराम जी से प्रार्थना करें, खासकर प्रलंबासुर और धेनुकासुर, जो कि अज्ञान को और जो पूजा लाभ प्रतिष्ठा की इच्छा उसको प्राप्त करने की रखते हैं तो उसको दूर करने के लिए बलराम जी, गुरु जी से प्रार्थना करें। और इस तरह से अगर हम कृष्ण को सुनेंगे, पढ़ेंगे तो एक तरफ़ हमारे अनर्थ दूर होंगे और दूसरी तरफ़ हमारा कृष्ण के प्रति अनुराग, आसक्ति होगा, कृष्ण के धाम जाने की, कृष्ण के सेवक बनने की हमारे को इच्छा प्रकट होगी, जो कि हमारे मनुष्य जीवन का लक्ष्य है। लीला पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण की जाय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जाय। बहुत बहुत धन्यवाद सब भक्तों का। तो इस लीलाओं, इस लीला की जो श्रवण कर रहे थे, इसको यहाँ विश्राम देंगे और फिर कुछ दिनों के बाद हम दोबारा से कुछ अध्ययन करना शुरू करेंगे। हरे कृष्णा।